हेलो एवरीवन, आज हम लोगों ने जो पिछली क्लास की थी उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं बच्चों। आज है हमारा GST का लेक्चर नंबर फोर। तो बच्चों, पिछली क्लास में अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कराया था genesis of GST in India, है ना। जेनेसिस ऑफ GST, कैसे GST का जन्म हुआ हमारे देश में और कब से इसकी बातें हो रही हैं। तो एक बारी फटाफट पहले क्विक रिवीजन करते हैं जो हम लोगों ने पुराना किया, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले बता दो, पहले हम लोगों ने क्या किया। जेनेसिस ऑफ GST के अंदर सबसे पहले हमें पता है कि प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी बनाने का इरादा किया 2000 के अंदर, ईयर 2000 में, कि हम लोग GST के लिए कोई कमेटी बनाते हैं जो GST के बारे में बताएगी कि हमें GST लेके आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। फिर दो हज़ार चार में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में इनफैक्ट केलकर टास्क फोर्स बनाया गया जो विजय केलकर के चेयरमैनशिप के अंदर था और उनको बोला गया कि GST के बारे में बताओ। और 2004 में उन्होंने स्ट्रांगली रिकमेंड किया कि GST इंडिया में आना चाहिए, है ना। 2006-7 के बजट में पी चिदम्बरम जी ने अनाउंस किया कि 1/4/2010 से हम लोग GST लेके आ जाएंगे अपने देश के अंदर। 2014 में GST ने फिर से मोमेंटम पकड़ा, GST की बातें होनी स्टार्ट हुई और 19 दिसंबर 2014 को यूनियन गवर्नमेंट ने बिल रखा GST constitution amendment bill parliament के अंदर। और फिर 19 दिसंबर 2014 के बाद 6 मई 2015 को लोकसभा ने बिल पास किया। फिर इसके बाद थर्ड अगस्त 2016 को राज्यसभा ने पास किया। 8 सितंबर 2016 को प्रेसिडेंट ने सिग्नेचर दे दिए। 27 मार्च 2017 को चार बिल्स पार्लियामेंट में रखे गए। Central goods and service tax bill 2017, union territory goods and service tax bill 2017, integrated goods and service tax bill 2017 और goods and service tax compensation to states bill 2017। इसके बाद 29 मार्च 2017 को लोकसभा ने दोनों बिल्स, लोकसभा ने और राज्यसभा ने चारों बिल्स पास कर दिए और ट्वेल्थ अप्रैल 2017 को प्रेसिडेंट ने सिग्नेचर दिए। फर्स्ट ऑफ जुलाई 17 से GST लॉन्च कर दिया गया all over India except Jammu and Kashmir और एट्थ ऑफ जुलाई 2017 से जम्मू एंड कश्मीर में भी GST लागू कर दिया गया। हमने पढ़ा था कि कौन सी वो सिक्स स्टेट्स हैं जो सबसे पहले हमारे देश में GST लगा रही थी। छत्तीसगढ़, तेलंगाना, बिहार, पंजाब, गोवा, राजस्थान। ठीक है, ये छह स्टेट्स जो हैं आपको याद रखनी है। इसके बाद जो सबसे पहले कंट्री को, किस कौन सी कंट्री थी जिसने सबसे पहले GST लेके आए थे, और वो था फ्रांस। फ्रांस और 1954 में वो लेके आए थे। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए। हमारे देश में कौन सा GST मॉडल चलता है? ड्यूअल GST मॉडल चलता है। कौन सा? ड्यूअल। ड्यूअल का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट भी लगाती है और स्टेट गवर्नमेंट भी लगाती है ना। इसके अलावा हम लोगों ने व्हाट इज GST पढ़ा था। GST क्या है, GST कब लगता है, GST एक टैक्स है जो कब लगता है, जब भी आप कोई गुड या सर्विस को सप्लाई करते हो इंडिया के अंदर, है ना। तो जब भी आप कोई गुड और सप्लाई सर्विसेज को सप्लाई करते हो इंडिया के अंदर तो आपको GST पे करना पड़ता है, एक टैक्स पे करना पड़ता है, except alcoholic liquor for human consumption, जिसके लिए गवर्नमेंट ने स्पेसिफिकली उसको एक्सक्लूड कर दिया। रीजन बीइंग कि अल्कोहलिक लिकर पे स्टेट गवर्नमेंट अच्छा खासा टैक्स कलेक्ट करती थी और स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहता था कि हमारा टैक्स इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो।
GST के फीचर्स क्या हैं? GST एक वैल्यू एडेड टैक्स है, GST एक डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स है, GST में continuous chain of tax credits मिलता रहता है, GST में बर्डन फाइनली और इज ऑन कंज्यूमर, GST में कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं होती है, GST brings uniform rate of tax all over India, all over India एक जैसा रेट ऑफ टैक्स होता है। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है बच्चों। Deficiencies in value added system, यानी पुराने वैल्यू एडेड टैक्सेशन सिस्टम में क्या ऐसी कमियां थी जिन कमियों का आ, कमियों को ख़त्म करके GST आ, साबित करता है कि GST अच्छा लॉ है। पहला, सबसे पहले पुराने लॉ में non inclusion of various local levies, luxury tax, betting tax, purchase tax, कोई प्रोडक्ट पर एक जैसे टैक्सेस लगते हैं, परचेज टैक्स भी लगा दिया, बेटिंग, अब कोई प्रोडक्ट पे अगर वो टैक्स लगा दिया उसका कोई गवर्नमेंट क्रेडिट नहीं देता था, जिसकी वजह से वो कॉस्ट बन जाती थी और आगे वो जब बेचा जाता था तो उसके ऊपर भी वैट लगा दिया जाता था। यानी मतलब जब जब वो सेल होगा उसके ऊपर वैट लगा रहे हैं, उन टैक्सेस के ऊपर भी वैट लगा रहे हैं, तो फिर टैक्स ऑन टैक्स तो लग ही रहा है बच्चों। तो इसी रीज़न से पुराना लॉ बेकार था। नंबर दो, cascading effect of taxes, cascading होती थी पहले भी नॉन वैटेबल सीएसटी की वजह से। मैंने आपको बताया था सीएसटी में सेंट्रल सेल्स टैक्स वाला जो टैक्स होता था वो हम उस स्टेट को देते थे जिस स्टेट से मूवमेंट स्टार्ट हुई है। अब अगर मैं उस स्टेट को दूंगा, मैं यहाँ बैठकर ये कह रहा हूँ कि मुझे इस स्टेट से क्रेडिट चाहिए, तो ये स्टेट क्रेडिट क्यों देगी? तो यही प्रॉब्लम थी, ये स्टेट क्रेडिट देती नहीं थी, जिसकी वजह से वही टैक्स उसकी कॉस्ट बन जाती थी, तो वो रिकवर करता था आगे अपने कस्टमर से। बट आप देखो जब वो आगे रिकवर करेगा कस्टमर से वो कॉस्ट भी, तो उसके ऊपर भी क्या लगा देते थे, वैट। फॉर एग्जांपल अगर उसने यूपी का प्रोडक्ट यूपी में ही बेच दिया तो आगे वैट लगेगा, बट उसकी पूरी कॉस्ट पे लगेगा ना, पूरी वैल्यू पे लगेगा, जिसके अंदर वो टैक्स भी था सेंट्रल सेल्स टैक्स, क्योंकि उसका क्रेडिट नहीं मिला, तो टैक्स ऑन टैक्स तो चल रहा था। एग्जैक्टली ऐसे ही सेनवैट क्रेडिट का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था बच्चों कि मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर एक्साइज ड्यूटी हम पे करते हैं, और मैन्युफैक्चरिंग जो मैन्युफैक्चरर होता है एक्साइज ड्यूटी पे करता है, तो जो पे करता है यानी बायर जो पे करता है वो सेनवैट क्रेडिट ले लेता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट को उसने एक तरह से अपनी जेब से ड्यूटी दे दी है, अपनी जेब से एक ड्यूटी दे दी है सेंट्रल गवर्नमेंट को। किसने दे दी है? मैन्युफैक्चरर ने। एक मैन्युफैक्चरर ने दूसरे मैन्युफैक्चरर को जब दिया था पैसा, तो वो जो बायर वाला मैन्युफैक्चरर था उस मैन्युफैक्चरर ने दे दिया, तो इसलिए क्रेडिट ले लेगा वो, ठीक है। अब वो मैन्युफैक्चरर बेचेगा तो होलसेलर को, कहीं ना कहीं होलसेलर आएगा, रिटेलर आएगा, तो होलसेलर को जब बेचा जाएगा तो दिक्कत क्या होगी, वो सेनवैट क्रेडिट होलसेलर नहीं ले पाएगा, तो एक्साइज ड्यूटी होलसेलर से लिया तो जाएगा, क्यों? क्योंकि उसकी तो कॉस्ट है भाई, वो तो रिकवर करेगा ही करेगा, वो अपना बर्डन शिफ्ट करेगा ही करेगा, क्योंकि गवर्नमेंट तो कहेगा एक्साइज ड्यूटी दो। अब वो एक्साइज ड्यूटी किसके ऊपर पूछेगा? होलसेलर से पूछेगा। होलसेलर बेचारा जब एक्साइज ड्यूटी देगा तो वो क्रेडिट ले नहीं पाएगा। और अब ध्यान से देखो तो उस होलसेलर को एक्साइज ड्यूटी एक्साइज ड्यूटी के ऊपर क्या देना पड़ेगा? वैट पे करना पड़ेगा, यानी टैक्स ऑन टैक्स। तो टैक्स ऑन टैक्स पहले भी चलता था बहुत, मतलब वैट होने के बावजूद, क्रेडिट होने के बावजूद, सेनवैट क्रेडिट होने के बावजूद भी आ, ये चीज़ होती थी।
No CENVAT after manufacturing stage, ये एक नेगेटिव पॉइंट था कि CENVAT credit after manufacturing stage मिलता नहीं था, जिसकी वजह से टैक्स ऑन टैक्स होने लग गया, कॉस्ट बढ़ने लग गई और प्रोडक्ट का प्राइस ज़बरदस्ती का टैक्सेस की वजह से बर्डन बढ़ गया। Non integration of VAT and service tax, ये बात मैंने आपको शायद पहली क्लास के अंदर ही बता दी थी कि वैट और सर्विस टैक्स का आपस में कोई एडजस्टमेंट नहीं होता था। VAT was a state law, service tax was a central government law, तो ये एक दिक्कत थी। Double taxation of transaction as both good and service, ये एक वन ऑफ द डेफिशिएंसी है कि पहले के टाइम पर ये पता नहीं होता था कि वो गुड है या सर्विस, तो रेस्टोरेंट का जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था कि उसी ट्रांजेक्शन को गुड भी मान लिया और उसी ट्रांजेक्शन को सर्विस भी मान लिया और दोनों टैक्सेस लगा दिए, जिसकी वजह से एक पर्सन को, एक कस्टमर को बहुत सारा बर्डन टैक्स का पे करना पड़ रहा था और वो वो वो, वो इलॉजिकल था। समझ में आती है बात ना? अब ऑब्वियसली ये ये उम्मीद करते हैं कि ये सब बातें अब हट गई होगी। बिल्कुल बच्चों, हम लोग पढ़ेंगे आने वाले चैप्टर के अंदर कि ये सब चीज़ें अब नहीं हैं, ठीक है। इसकी जगह पे अब एक ही लॉ है विच इज़ GST लॉ, और GST लॉ बहुत ही क्लियर है। Now GST, a cure for ills of existing indirect tax regime. Ills मतलब बीमारी, जो पुरानी कमियां थी, पुरानी एग्जिस्टिंग INDIRECT TAX का गंदा गंदा पॉइंट था, गंदा पॉइंट था, ठीक है, मैं ये कहूंगा उस गंदे पॉइंट को इन्होंने स्वच्छ कर दिया GST से। समझ में आ गई? A comprehensive tax structure covering both goods and services, that is goods and services tax, addresses the above mentioned problems. जितनी भी प्रॉब्लम्स हम ऊपर पढ़ रहे हैं वो सारी प्रॉब्लम्स को यहाँ पे एड्रेस करा जाता है। Simultaneous introduction of GST at both central and state levels has integrated taxes on goods and services, यानी गुड्स एंड सर्विसेज वाला टेंशन खत्म हो गया। In fact and ensures that both the cascading effects of CENVAT and service tax are removed and continuous chain of set off from the original producer's point, oblique service provider's point up to the retailer's level point or consumer level point is established. Basically वो ये कह रहे हैं कि पहले की जो कमियां थी वो कमियां अब खत्म हो गई GST आने से, क्योंकि GST आने से वैट और सर्विस टैक्स आपस में अब एडजस्ट हो सकते हैं। सेनवैट क्रेडिट नाम से कोई चीज़ नहीं होती, अब कोई सेनवैट क्रेडिट नहीं होता, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग पे एक्साइज ड्यूटी पे करते थे ना, अब मैन्युफैक्चरिंग पे कोई ड्यूटी होती नहीं, वो तो खत्म ही हो गया, लॉ ही खत्म हो गया, तो अब वो वाली सिचुएशन ही खत्म हो गई। सो, इतनी सारी टैक्सेबल इवेंट्स की जगह पर सिर्फ एक ही टैक्सेबल इवेंट पे फोकस करना है, which is supply of good और service. In the GST regime, the major indirect taxes have been subsumed in the ambit of GST. तो कहता है कि बहुत सारे टैक्सेस खत्म हो गए। आज हम वो पढ़ेंगे कि कौन कौन से टैक्सेस सबज्यूम्ड हो गए। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, एग्जाम में आ चुका है वो question. The erstwhile concept of the manufacture or sale of good or rendering of service are no longer applicable. क्यों? सेल ऑफ गुड अलग हो गया, सेल ऑफ सर्विस अलग हो गई, मैन्युफैक्चरिंग अलग हो गया, उनके ऊपर सबके ऊपर अलग अलग ड्यूटीज टैक्सेस लगते थे, बट अब गवर्नमेंट ने सबको हटा के एक ही टैक्सेबल इवेंट कर दिया, which is supply of good और सर्विस। समझ में आ गई बात? तो बच्चों क्या क्या आपको लगता है, क्या आपको खुद दिल से लगता है कि GST से फ़ायदा हुआ है गवर्नमेंट को और इनफैक्ट पब्लिक को? जी हाँ, बिल्कुल लगता है, और मैं उम्मीद करता हूँ आपको लगता होगा। अगर नहीं लगता तो आप मुझे मैसेज करना, ठीक है, और कोई दिक्कत लगती हो तो मुझसे डाउट डिस्कस करना बच्चों।
आगे मैं अब जो बात करने जा रहा हूं, पहले सबज्यूम्ड की बात करते हैं। तो हमारा अगला आज मुद्दा है टैक्सेस सबज्यूम्ड इन GST, जो टैक्सेस सबज्यूम्ड हो गए। ये देखो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद करेंगे इसको। सेंट्रल लेवीज और स्टेट लेवीज, सेंट्रल लेवीज और स्टेट लेवीज कौन कौन से सबज्यूम्ड हो गए। पहले सेंट्रल याद करते हैं, ठीक है, पहले क्या याद करते हैं, सेंट्रल लेवीज। तो बच्चों बता दो सेंट्रल लेवीज में सबसे पहले कौन सा है। देखो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कब पे करना होता था, मैन्युफैक्चर पे, manufacture of good in India, ये बात मैंने आपको बताई थी। गवर्नमेंट ने खत्म कर दिया, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी खत्म हो गया और इसकी जगह पे क्या आ गया, GST. एडिशनल एक्साइज ड्यूटी, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते थे जिन नेगेटिव आइटम्स के ऊपर गवर्नमेंट एडिशनल ड्यूटी लगाती थी। जी हाँ, नॉर्मल एक्साइज ड्यूटी के अलावा एडिशनल एक्साइज ड्यूटी लगाना वो गवर्नमेंट के पास पावर थी और गवर्नमेंट लगाती थी। कौन सी गवर्नमेंट लगाती थी? जब मैं सेंट्रल लेवी की बात कर रहा हूँ इसका मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती थी। जब मैं स्टेट लेवी की बात कर रहा हूँ इसका मतलब स्टेट गवर्नमेंट लगाती थी। Central government additional excise duty लगाती थी। Excise duty under medicinal and toilet preparations act, यानी अगर आप बात करो मुझसे जितने भी क्या कहते हैं टॉयलेट प्रिपरेशंस वाली आइटम्स होती हैं, कॉस्मेटिक्स होती हैं, उन कॉस्मेटिक्स पे, मेडिसिन आइटम पर गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी, ये वाली एक्साइज ड्यूटी ना लगाकर ये वाली एक्साइज ड्यूटी लगाता था। इसका रीज़न क्या था कि उनको उनके ऊपर एक्साइज ड्यूटी थोड़ी सी कम लगाना, कम लगाना ताकि कस्टमर के ऊपर बर्डन ना आए, प्राइजेस कम हो, ठीक है। तो ये एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती थी under medicine and toilet preparations act, हटा दिया, बिल्कुल हटा दिया। अब ये इनके ऊपर अब एक्साइज ड्यूटी नहीं लगती, खत्म हो गया ये टैक्स। सर्विस टैक्स कब लगता था? सर्विसेज प्रोवाइड करने पर आप सर्विस टैक्स पे करते थे, ठीक है। इनफैक्ट कोई भी तरह की सर्विस होती थी उस पर सर्विस टैक्स लगता था, बट गवर्नमेंट ने अब वो सर्विस टैक्स भी डिलीट कर दिया। हम बात कर रहे हैं सेंट्रल लेवीज की, अभी हम स्टेट लेवीज की बात नहीं कर रहे हैं, सर्विस टैक्स, ठीक है जी। फिर आता है सीवीडी। सीवीडी की फुल फॉर्म होती है काउंटर काउंटर वेलिंग ड्यूटी। बच्चों होता क्या था, जब मैं गुड्स को मैन्युफैक्चर करता था, जब मैं गुड्स को सॉरी मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, गुड्स को इंपोर्ट करता था, मान लो मैं यूएसए से गुड्स को इंपोर्ट कर रहा हूँ इंडिया में। अब इंपोर्ट पर, इस इंपोर्ट पर एक इंपोर्टर को कितने तरह की ड्यूटीज देनी पड़ती हैं? जो जनरली ड्यूटीज देनी पड़ती थी वो तीन तरह की होती थी, ध्यान से सुनना। बीसीडी जिसको बोलते हैं बेसिक कस्टम ड्यूटी, सीवीडी जिसको बोलते हैं काउंटर वेलिंग ड्यूटी, और स्पेशल सीवीडी जिसको बोलते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं स्पेशल काउंटर वेलिंग ड्यूटी, या फिर बोल सकते हैं स्पेशल एडिशनल ड्यूटी।
S A D. मेरी बात समझ रहे हो? BCD, CVD, special CVD, ये तीन तरह के हमारे ड्यूटीज लगाई जाती थी। Basic custom duty, countervailing duty, special countervailing duty. Sir क्यों लगाते थे हमसे? देखो बहुत सिंपल सी बात है, इंपोर्ट कर रहे हो आप, मान लो एक लाख रुपए का प्रोडक्ट है, उस एक लाख प्रोडक्ट को आप एक लाख रुपए के प्रोडक्ट को इंपोर्ट करते हो। अ, अगर मैं यूएस की जगह पे चलो मैं चाइना मान के चलता हूँ, चाइना पे ज़्यादा एप्ट होता है ये पॉइंट जो मैं बनाने वाला हूँ। अब हो क्या रहा था कि चाइना से जब मैं इंडिया में मंगवा रहा हूँ उस एक लाख रुपए की आइटम, और वो एक लाख रुपए की आइटम इंडिया में भी बनती है, तो देखो पहले तो इंपोर्ट पे ड्यूटी लगा लो। इंपोर्ट पे जो, ये जो ड्यूटी है ना, ये तो जनरल है, ये सब पे लगती थी बीसीडी। तो बीसीडी का रेट मान लो टेन परसेंट है, ये तो पे करना ही करना है। कितनी वैल्यू हो गई? एक लाख दस, ये तो पे करना ही करना था, ठीक है। अब, अब आगे क्या हुआ सर, ऐसा ही आइटम जो मैं चाइना से मंगवा रहा हूँ ना, वो इंडिया में बनता है, इंडिया में बनता है, इंडिया में मैन्युफैक्चर होता है। तो इंडिया में मैन्युफैक्चर होता है तो आप लोगों के दिमाग में, यानी, अ, जो भी, अ, कस्टमर हैं, जो भी, अ, क्या कहते हैं इंपोर्टर्स हैं, हाँ इंपोर्टर्स जो थे वो चाइना से मंगवा रहे थे, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, मैन्युफैक्चरर्स वो देखते थे कि यार चाइना से मंगवा रहे हैं तो हमारे देश का प्रोडक्ट खरीदेगा कौन, हमारे देश के मैन्युफैक्चरर से खरीदेगा कौन। तो इंडियन गवर्नमेंट ने भी देखा, हाँ यार बात तो सही है। तो बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स का झुंड ना चला गया कहाँ पे, इंडियन गवर्नमेंट के पास, और कहता है कि सर आप इंपोर्ट अलाउ कर रहे हो और उस पर कोई ड्यूटी नहीं लगा रहे हो, बस सिर्फ बेसिक कस्टम ड्यूटी लगा तो रहे हो, बट इससे हो क्या रहा है, हमारे देश का प्रोडक्ट है डेढ़ लाख रुपये का, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, वो बेच रहे हैं एक लाख दस हज़ार का। सर इंपोर्ट करने के बाद भी, यानी टैक्सेस ड्यूटीज़ वगैरह सब मिला के, फ्रेट का खर्चा मिला के भी वो इतना सस्ता दे रहे हैं, सर हमारा तो नुकसान हो जाएगा, हमारा क्या गवर्नमेंट का नुकसान होगा, हमारे देश का नुकसान होगा, हमारे देश के प्रोडक्ट को तो इंकरेजमेंट ही नहीं मिलेगी। तो गवर्नमेंट ने सोचा हाँ बिल्कुल सही कह रहा है यार ये बंदा, तो ये बंदा बिल्कुल सही कह रहा है कि अगर, अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे देश के लोगों को इंकरेजमेंट कैसे मिलेगी। तो उस केस में, उस, उस केस में वहाँ पर उस गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि यार क्यों ना हम लोग इनके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगा दें। क्यों? क्योंकि ये जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, ये मैन्युफैक्चरर्स इनके ऊपर, इस प्रोडक्ट के ऊपर एक्साइज ड्यूटी पे करते हैं। क्या पे करते हैं? एक्साइज ड्यूटी। हाँ जी हाँ, मैन्युफैक्चरर्स अपने प्रोडक्ट पे एक्साइज ड्यूटी पे करते हैं, और ये जो चाइना से इंपोर्ट हो रहा है उस पर कोई एक्साइज ड्यूटी नहीं लग रही। तो मैन्युफैक्चर को बहुत गुस्सा है कि सर हमसे तो आप हर तरह के टैक्सेस लेते हो, हमसे तो आप हर तरह की ड्यूटीज़ लेते हो, अब इनसे तो लेते ही नहीं। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया ठीक है जी हम आपके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगा देंगे। तो जब एक्साइज ड्यूटी लगाने जा रहे थे तो इंपोर्टर हंस पड़ा, सर गलत कर रहे हो आप। कहता क्यों? गवर्नमेंट कहता क्यों?
गलत कर रहे हो आप, एक्साइज ड्यूटी नहीं लगा सकते। कह रहा क्यों? क्योंकि एक्साइज ड्यूटी के कानून में लिखा है that should be manufactured in India. Sir ये तो चाइना से मैन्युफैक्चर हुआ है, मैं कैसे मान लूँ कि आप इस पर एक्साइज ड्यूटी लगा दो? बात तो ठीक है तेरी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा बात तो ठीक है तेरी। तो फिर सर सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम एक्साइज ड्यूटी नहीं लगाएंगे। सर तो फिर क्या लगाएंगे? हम ना एक्साइज ड्यूटी लगा ही नहीं रहे, हम लगा रहे हैं काउंटर वेलिंग ड्यूटी। तो ये क्या चीज़ है? नई ड्यूटी है, न्यू, हमारी मर्जी। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया कि हम एक नई तरह की ड्यूटी लगाएंगे which is called as countervailing duty, which is in lieu of central excise duty. क्या मतलब है? जो counter balance, countervailing duty का मतलब है टू काउंटर बैलेंस, क्या? To counter balance central excise duty. वो ये चाहते हैं कि हमारे देश के प्रोडक्ट्स पर भी अगर सेंट्रल एक्साइज लग रहा है तो उन प्रोडक्ट्स पर भी लगना चाहिए जो चाइना से आ रहा है। इंपोर्टर ने कहा सर एक्साइज लॉ में आपने ये लिखा है कि मैन्युफैक्चर इन इंडिया होना चाहिए, तो आप कैसे लगा सकते हो? तो उन्होंने कहा हम एक्साइज ड्यूटी लगा ही नहीं रहे, हम क्या लगा रहे हैं? सीवीडी। सर ये क्या चीज़ है? काउंटर वेलिंग ड्यूटी। इसका मतलब है to counter balance the central excise duty, यानी मैन्युफैक्चरर्स पर, जो हमारे देश के मैन्युफैक्चरर्स हैं, अगर वो सेंट्रल एक्साइज पे करेंगे तो इस इंपोर्ट पर भी सेंट्रल एक्साइज लगेगा। समझ में आ रहा है बात? तो ये था काउंटर वेलिंग ड्यूटी का लॉजिक। फिर वैसे ही हुआ, हुआ क्या कि अभी भी बड़े सस्ते थे चाइना के प्रोडक्ट, तो फिर से मैन्युफैक्चरर्स का झुंड चला गया कहाँ पे? इंडियन गवर्नमेंट के पास। सर बड़ा गलत हो रहा है हमारे साथ। कह रहे क्यों, क्या हो गया? कहता है सर आप हमसे तो सेल्स टैक्स भी लेते हो, हमसे आप वैट भी लेते हो, इनसे कहाँ लेते हो जो इंपोर्ट कर रहे हैं? ये इंपोर्ट से आपने बेसिक कस्टम ड्यूटी लिया, आपने एक्साइज ड्यूटी लिया, काम खत्म। कह रहा नहीं सर हम लोग तो नहीं मानते ये बात। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा बात तो ठीक है। तो कह रहे हैं कि क्या किया जाए? तो उसने कहा कि सर इनके ऊपर भी सेल्स टैक्स लगाओ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बात सुनी और कहा था, कहता ठीक है यार मैं अपने मैन्युफैक्चरर्स को नाराज़ तो नहीं कर सकता हूँ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनकी बात सुनकर सेल्स टैक्स लगाने जा रहा था। फिर इंपोर्टर कहता सर <laughs> आप ऐसा नहीं कर सकते। कह रहे क्यों? क्योंकि सर सेल तो इंडिया में होती तब सेल्स टैक्स लगता है ना, जब सेल इंडिया में होती है, सेलर बायर इंडिया के हैं, ये तो इंपोर्ट हो रहा है सर, आप क्या, आप कोई भी। तो फिर उसने बोला कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला ठीक है मैं तो सेल्स टैक्स लगा ही नहीं रहा। कहता क्यों सेल्स टैक्स नहीं लगा रहे? कहता नहीं नहीं सेल्स टैक्स नहीं लगा रहा, मैं तो एक नया ड्यूटी लगा रहा हूँ। कह रहा सर क्या नया duty? Special countervailing duty. क्या है? स्पेशल काउंटर वेलिंग ड्यूटी। नाम ऐसा है स्पेशल काउंटर वेलिंग ड्यूटी, बट इसका पर्पस क्या है? To counter balance, to counter balance sales tax. Sales tax जो आपके प्रोडक्ट पर मैन्युफैक्चरर नॉर्मल जो हमारे देश के प्रोडक्ट्स थे उनके ऊपर सेल्स टैक्स लग रहा था। हम चाहते हैं कि सेंट, हम सेंट्रल गवर्नमेंट चाहता है कि जितने भी प्रोडक्ट्स बाहर से आ रहे हैं उनके ऊपर भी सेल्स टैक्स लगे, ताकि ये दोनों इक्विवेलेंट पोजीशन पे हो जाए और तब जाके हम इनको कंपेयर कर सकें। मेरी बात समझ में आ रही है दोस्तों? तो गवर्नमेंट ने इन तीनों तरह के टैक्सेस लगाने स्टार्ट कर दिए, वन टू थ्री। यानी जब भी कोई गुड इंपोर्ट होता था बेसिक कस्टम ड्यूटी लगाया जाता था, काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगाया जाता था, स्पेशल काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगाया जाता था।
बट क्योंकि GST आ गया है बच्चों, क्या आ गया है? GST, तो स्पेशल काउंटरवेलिंग ड्यूटी और काउंटरवेलिंग ड्यूटी ये दोनों ही अब डिलीट हो गए। क्या हो गए दोनों? डिलीट। अब ये दोनों के दोनों एग्जिस्ट नहीं करते, खत्म। समझ में आ गया। और इसकी जगह पर आपको याद होगा तो मैंने आपको लिखवाया था कि आईजीएसटी कब लगता है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट, ठीक है, एक स्टेट से दूसरे यूटी, ठीक है, एक यूटी से दूसरे यूटी, ठीक है, एक यूटी से दूसरे स्टेट, ये भी ठीक है। इंपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विस, कुछ याद आ रहा है? आप लोग चेक करो प्लीज। इंपोर्ट ऑफ गुड्स पर भी, इंपोर्ट ऑफ सर्विस पर भी मैंने आपको बताया था क्या लगेगा, आईजीएसटी। यानी जहां पर हम लोग सीवीडी, स्पेशल सीवीडी पे करते थे, अब इनकी जगह पे आईजीएसटी पे करना है, यानी GST लगेगा, सीवीडी स्पेशल सीवीडी नहीं लगेगा। चलो क्लियर हो गया सर, ठीक है। सेंट्रल सेल्स टैक्स सबज्यूम्ड हो गया बच्चों। सेंट्रल सेल्स टैक्स कब लगता था? जब हम इंटर स्टेट सेल करते थे एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, याद आ रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट का लेवी था ना वो, हाँ कलेक्शन स्टेट गवर्नमेंट करता था बट लगाता तो सेंट्रल गवर्नमेंट था, वो भी खत्म हो गया। ओके सर, कोई भी तरह का सेंट्रल सरचार्ज या central cess in so far as they relate to supply of good और सर्विस, कह रहा कोई भी तरह का सरचार्ज या कोई भी तरह का सेस जो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है किसी भी पर्टिकुलर गुड पर या किसी पर्टिकुलर सर्विस पर, तो उस सेंट्रल सरचार्ज या सेंट्रल सेस को हम लोग सबज्यूम कर रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं। अब सेंट्रल सरचार्ज और सेंट्रल सेस नहीं लगेगा आने वाले टाइम में। बताओ बात समझ में आती है बच्चों? सेंट्रल सरचार्ज सेंट्रल सेस खत्म, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, मैं इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहा हूं, इनकम टैक्स में सेस होता है बच्चों, जो इनकम टैक्स में हेल्थ एंड एजुकेशन सेस होता है वो लग रहा है। क्यों लग रहा है? इनकम टैक्स में जो सरचार्ज हो रहा है वो लग रहा है, क्यों लग रहा है? क्योंकि वो इनकम्स की बातें हो रही हैं। यहाँ पर किसकी बात कर रहा है? गुड्स और सर्विसेज की। कह रहा है गुड्स और सर्विसेज से रिलेटेड अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई सरचार्ज या सेस लगाती है तो वो लगा नहीं सकती है। अब हमने खत्म कर दिया क्योंकि इन सब की जगह पर क्या आ गया है? GST, गुड्स और सर्विसेज टैक्स। बात समझ में आ गई? चलो आठ टैक्सेस हैं बच्चों, आठ। ये कितने हैं? आठ। ये वाले आठ हैं। One two three four five six seven eight. याद करते हैं बच्चों। चलो फर्स्ट, सबसे पहले central excise duty, additional excise duty, excise duty under medicinal and toilet preparation act. मेरे साथ साथ बोलेंगे, नहीं बोलोगे याद नहीं होगा, नहीं बोलोगे याद नहीं होगा। आप चाहते हो ना याद हो जाए तो आप मेरे साथ साथ बोलोगे। हाँ जी, central excise duty, additional excise duty, excise duty under medicinal and toilet preparation act, ये तो सारे एक्साइज ड्यूटी वाले हो गए, ठीक है। अब इसके बाद आ जाओ सर्विस टैक्स, इसके बाद आ जाओ सीवीडी, इसके बाद आ जाओ स्पेशल सीवीडी, इसके बाद आ जाओ सेंट्रल सेल्स टैक्स और लास्ट में central surcharge and central cess, central surcharge and central cess. अब ये देखो, ये सेंट्रल सरचार्ज मैंने अलग एक साथ लिख दिया, सेंट्रल सरचार्ज एंड सेस। वैसे अगर आप इनको अलग अलग कर दो तो ये नौ और नौ टोटल अट्ठारह बनते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर मैंने सिर्फ सेंट्रल सरचार्ज और सेंट्रल सेस को एक साथ कर दिया, बात एक ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आठ टैक्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट के ये थे जो सबज्यूम्ड हो गए।
सर एक बारी और याद करते हैं, central excise duty, additional excise duty, excise duty under medicinal and toilet preparation act, service tax, CVD, special CVD, central sales tax और central surcharge and cess so far as in relation to the goods और सर्विसेज। Now state levies की बात करें, स्टेट लेवीज आठ अगेन। अब ये कौन से टैक्सेस हैं सर? सबसे पहला जो नाम लिया गया है वो एंटरटेनमेंट टैक्स का नाम लिया है। एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट। हाँ बच्चों, एंटरटेनमेंट अगर आपकी ज़िंदगी में है तो उस एंटरटेनमेंट के साथ जुड़ा हुआ था टैक्स। स्टेट गवर्नमेंट लगाती थी एंटरटेनमेंट टैक्स। बच्चों अगर आपको याद हो 2017 से पहले यानी GST आने से पहले एंटरटेनमेंट टैक्स लगता था टिकट्स पर, मूवी टिकट्स पर एंटरटेनमेंट टैक्स लगता था। अम्यूज़मेंट पार्क अगर आप कहीं जाते हो, जैसे जो भी आप कहीं अम्यूज़मेंट राइड्स लेने जाते हो तो उनके ऊपर भी, उनकी टिकट के ऊपर भी एंटरटेनमेंट टैक्स लगता था बच्चों। तो वो अब सब चीज़ें क्या हो गई हैं, फिनिश हो गई हैं, एंटरटेनमेंट टैक्स अब नहीं लगता। Next, taxes on lottery, betting, gambling. Taxes on lottery, जी हाँ, अब आपके दिमाग में होगा सर लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग तो इलीगल है। किसने बोला? किसने बोला लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग इलीगल है? किसी ने भी नहीं बोला भाई। आपको, आपको हमेशा ये गलत नॉलेज है, ये बहुत सारे लोगों को गलत नॉलेज है कि लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग गलत है, इलीगल है। गलत है अलग बात है, इलीगल है वो नहीं है। Lottery betting gambling state wise illegal legal पर डिपेंड करता है। स्टेट वाइज समझते हो, हर स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है कि वहां पे लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग अलाउड है या नहीं। अगर मैं बात, बात करूं पंजाब में, पंजाब में लॉटरी बिल्कुल अलाउड है। पंजाब में स्टेट गवर्नमेंट खुद लॉटरी निकालती है। हाँ, प्राइवेट लॉटरीज अलाउड नहीं है, गवर्नमेंट लॉटरी निकाले तो अलाउड है। समझ में आया सर? अगर आप गोवा चले जाओ तो गोवा में लॉटरी गैम्बलिंग एक आम बात है, वहां पर बेटिंग गैम्बलिंग करना ही तो है मेन। मेन लोग कसिनो आते हैं, कसिनो में बेटिंग ही तो करते हैं और क्या करते हैं, शर्तें लगाते हैं। तो बेसिकली ये जो काम है ना, जो मैं गोवा का नाम ले रहा हूँ, ये जो मैंने नाम लिया है ना, ये, ये उन स्टेट के हिसाब से मेजर सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, क्योंकि उनको पता है कि हमारा तो बहुत सारा ग्रुप ऑफ पीपल आता है इंडिया से बाहर का, और इंडिया से बाहर का वो आता ही ये काम करने, तो आने दो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो गवर्नमेंट ने उनके ऊपर टैक्सेस लगाए हुए थे, लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग टैक्स। फिर इसके बाद एंट्री टैक्स, अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में एंट्री करते हो तो आपको एक एंट्री टैक्स पे करना पड़ता था गुड्स को लेकर जब भी आप जाते हो, बट अब वो एंट्री टैक्स खत्म हो गया। मैं I am not talking about toll. Toll जो है बच्चों, वो टोल लिया जाता है जो रोड्स बनाई गई हैं, हाईवे बनाई गई हैं, उस हाईवे की मेंटेनेंस करने के लिए। तो वो हाईवे का जो मेंटेनेंस करने के लिए टोल चार्ज लिया जाता है वो गवर्नमेंट का सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है, मैं ये कहूँगा, क्योंकि अल्टीमेटली गवर्नमेंट को मेंटेनेंस के लिए खर्च करना होता है। तो टोल चार्ज जो दिया जाता है वो जनरली एक प्राइवेट एंटिटी खरीद ले, इकट्ठा कर लेती थी और फिर वो पे कर देती थी। आज के टाइम पर तो ये ऑनलाइन हो गया टोल। आपने वो सुना होगा ना कि आजकल वो क्या आता है, फास्ट टैग आ गया। फास्ट टैग आपकी गाड़ियों पे लग जाता है फास्ट टैग, आप वहाँ से जाते हो टोल वाले साइड से तो आपका वो वो स्कैन करता है फास्ट टैग और वो आपका बैरियर जो होता है वो ओपन हो जाता है और आप जा सकते हो। तो बेसिकली ये सब चीज़ें अब आजकल टेक्नोलॉजी वाली सिस्टम्स आ गए। इसमें क्या है, प्राइवेट जो कलेक्टर्स होते थे वो ख़त्म हो गए, बीच में से हट गए, हटा दिए गए, उनको अब ज़रूरत ही नहीं है। तो फास्टैग कर दिया, ऑल ओवर इंडिया में फास्टैग करने की कोशिश की जा रही है। दो तीन एरियाज़ में तो बहुत अच्छे से हो गया, यानी अगर मैं दिल्ली के आसपास बात करूं, अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूं, बहुत सारे एरियाज़ में कर दिया ढंग से, बट अभी भी बहुत सारी डेवलपमेंट्स की ज़रूरत है हमारे देश के अंदर। Entry tax deleted. Entry tax goods की ट्रांसपोर्टेशन पे होता था एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाने पर, वो ख़त्म। परचेज टैक्स, परचेज टैक्स बच्चों, जब भी मैं कोई गुड्स बल्क में ख़रीदता था, कुछ स्टेट से बल्क में ख़रीदता था, तो उसके ऊपर मुझे परचेज टैक्स पे करना पड़ता था, ठीक है। ये again state to state depend करता था, हर स्टेट में परचेज टैक्स नहीं लगता था, ठीक है। वैट, वैल्यू एडेड टैक्स के बारे में आपको बताइए। इंट्रा स्टेट सेल जब भी हम करते थे, यानी विद इन द स्टेट जब भी हम सेल करते थे, उसके ऊपर वैट पे करते थे। वैट अब खत्म हो चुका है, वैट का लॉ फिनिश। इसके बाद आ जाता है लग्जरी टैक्स। कुछ लग्जरियस आइटम्स, अच्छा मैंने आपको बताया हुआ है वैट फिलहाल जिंदा है तो किस पर, अल्कोहलिक लिकर पे और पेट्रोलियम आइटम्स पे। अब ये बातें मैंने आपको बहुत पहले क्लास में करा दी थी ना, बट मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने यहाँ पर लिखी भी हुई है, ये देखो, ये बातें मैंने यहाँ पर लिखी भी हुई हैं, तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये लिखी हुई हैं, हाँ ये लिखी। अल्कोहलिक लिकर पे अभी फ़िलहाल वैट लग रहा है बच्चों और स्टेट एक्साइज लग रहा है, ठीक है। पेट्रोलियम पर, पेट्रोलियम आइटम्स के ऊपर अभी फ़िलहाल वैट लग रहा है और सेंट्रल एक्साइज लग रहा है। और टोबैको की बात करें तो उस पर सेंट्रल एक्साइज लग रहा है और GST भी लग रहा है, तो दोनों आइटम्स लग रही है। तो ये बात मैंने आपको बता दी है, ये बात मैंने शायद पहली वाली क्लासेस में ही बता दिया था। चलो आगे, luxury tax. Luxury tax luxurious item पर पहले के टाइम पे जब GST नहीं होता था तो लग्जरी टैक्स पे करना पड़ता था। आप फाइव स्टार होटल जाते हो, फाइव स्टार होटल में जो जो सबसे सुपीरियर रूम्स होते हैं, लग्जरी रूम्स होते हैं, उन लग्जरी रूम का जो रेट होता था वो इसलिए भी ज़्यादा होता था कि उसके ऊपर एक लग्जरी टैक्स लगा दिया जाता था गवर्नमेंट की तरफ से, स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। या फिर आप BMW Mercedes खरीदते हो तो उसके ऊपर लग्जरी टैक्स भी लगता था वैट के अलावा। तो यानी वैट जो लगना है लगना है, मैन्युफैक्चर पे जो एक्साइज ड्यूटी लगनी है वो लगनी है, वैट लगना है सेल पर वो भी लगना ही लगना है, लग्जरी टैक्स अलग से लगाना है। तो ये भी प्रॉब्लम्स थी, खत्म हो गया। एडवर्टीजमेंट टैक्स, बच्चों आप कोई भी ऐड करते हो न्यूज़पेपर्स में या टीवी एडवर्टीजमेंट्स करते हो तो उन टीवी एडवर्टीजमेंट्स, टीवी पे एडवर्टीजमेंट्स देने के लिए उस पर एडवर्टीजमेंट टैक्स लगाया जाता था, स्टेट गवर्नमेंट लगाती थी, वो भी खत्म हो गया। State surcharge and state cess, यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर थी कि कभी भी वो किसी प्रोडक्ट पर सरचार्ज या सेस लगा दें, एक्स्ट्रा टैक्स लगा दें, बट वो पावर भी गवर्नमेंट ने छीन ली है और गवर्नमेंट ने कहा कि भाई अब से आप स्टेट सरचार्ज स्टेट सेस नहीं लगा सकते हो। मेरी बात समझ में आ गई है? State surcharge state cess has been finished.
अब आप स्टेट सरचार्ज स्टेट सेस नहीं लगा सकते हो, जैसे सेंट्रल सरचार्ज सेंट्रल सेस खत्म हो गया। समझ में आ गई बात? तो ये कुछ आठ प्रकार के टैक्सेस हैं जो कि एक्चुअल में नौ हैं, आठ कर दिए state surcharge and state cess को अलग अलग करो तो नौ हो जाते हैं, बट आठ के आठ काउंट करके हम लोग इसको भी क्लोज करते हैं और याद करते हैं। ठीक है, एक बारी मेरे साथ साथ बोलो कौन कौन से taxes? Entertainment tax, lottery betting gambling tax, purchase tax, entry tax, VAT, इसके अलावा एडवर्टीजमेंट टैक्स, इसके बाद एक आपका रह गया state surcharge and state cess, और क्या रह गया लग्जरी टैक्स। ठीक है, फिर से स्टेट टैक्सेस याद करते हैं। सबसे पहले purchase tax, lottery betting gambling tax, advertisement tax, state surcharge and state cess, entry tax, luxury tax, इसके अलावा मेरे ख्याल से सारे हो गए, परचेज टैक्स, बस मेरे ख्याल से ये रहता था। तो आठ टैक्सेस आपको ये याद करने हैं स्टेट के और आठ टैक्सेस याद करने हैं सेंट्रल के। ठीक है, आप जब जब इस क्लासेस के अंदर आगे बढ़ते जा रहे हो ना, it's not like income tax कि आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिकल करने हैं, सीधा थ्योरी करनी है। थ्योरी में मैं चाहता हूं कि आप लोग साथ साथ थ्योरी याद भी करें। ठीक है, याद रहेगा बच्चों, आप लोग साथ साथ याद कर लेना, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है बच्चों। ठीक है, नाउ जो आज अगला टॉपिक है बेटा, चार चार नंबर के एग्जाम में आ चुका है, सेंट्रल लेवीज के बारे में पूछ चुका है इंस्टीट्यूट सी, और अगर आप बात करो स्टेट लेवल तो स्टेट टैक्सेस के बारे में भी इंस्टीट्यूट पूछ चुका है, तो इसीलिए आपको पता होना चाहिए। एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आगे आ जाते हैं framework of GST as introduced in India. ना फ्रेमवर्क क्या है, हमारे देश में GST को इंट्रोड्यूस किया गया, उसका क्या कॉन्सेप्ट, कुछ फीचर्स बता दो सर। हमारे देश में कुछ GST के फीचर्स कुछ इस तरीके के हैं, जैसे हम लोगों ने फीचर्स कुछ तो डिस्कस कर ही लिए थे ना। Framework of GST as introduce in India, dual GST. हमारे देश में ड्यूअल GST चलता है। ड्यूअल का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट भी और स्टेट गवर्नमेंट भी, दोनों ही टैक्स लगा रही है। तो जब भी गुड या सर्विस को बेचा जाएगा उस पर सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों लगाया जाएगा। और अगर आईजीएसटी लगाया जाएगा बच्चों तो IGST is a combination of CGST and SGST. So India has adopted a dual GST model in the view of federal structure of the country. Consequently, center and states simultaneously levy GST on taxable supply of goods or services or both, which takes place within the state or UT. तो बच्चों सेंट्रल और स्टेट दोनों लगाते हैं जब भी विद इन द स्टेट या विद इन द यूटी बिकता है। तो बच्चों मैंने आपको बताया भी था, विद इन स्टेट बिकेगा तो क्या लगेगा, CGST and SGST. Within UT बिकेगा तो क्या लगेगा, सीजीएसटी एंड यूटीजीएसटी, है ना। और अगर इंटर स्टेट बिकेगा तो क्या लगेगा, आईजीएसटी।
Is that clear? तो मैंने ये बातें आपको पहले भी क्लियर की थी कि CGST, SGST कब, अच्छा SGST उन यूटीज में भी लगता है विद इन that उन यूटीज जो यूटीज में स्टेट लेजिस्लेचर होते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर। बेटा साथ साथ कोशिश करनी है, जो मैंने आपको पहले क्लासेस में बताया था, याद करने की कोशिश करनी है कि हाँ याद आ रहा है, हाँ सर आप बताया था। तो union territory with state legislatures उन पर भी क्या लगता है, SGST, जैसे कि दिल्ली, पुडुचेरी, ठीक है, और जम्मू एंड कश्मीर आने वाले टाइम में, ठीक है। हम लोग अगर हम इसकी बात करें तो now the centers have also have the powers to tax on intra-state sales, intra-state sales and states are also empowered to tax on services. अब देखो बहुत सारे लोगों को ये भी लगता था कि CGST, बहुत सारे स्टेट्स को ये लगता था कि आ, अगर हम लोग सेंट्रल और स्टेट दोनों टैक्स लगाने देंगे गुड्स के ऊपर तो स्टेट वाले कहते थे हमारा तो नुकसान हो जाएगा। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा चलो सर ठीक है, हम आपको सर्विसेज भी तो दे रहे हैं। पहले सर्विसेज पे टैक्स कौन कलेक्ट करता था? सेंट्रल गवर्नमेंट, सर्विस टैक्स के नाम से। बट अब सर्विसेज पर भी हम लोग क्या कर रहे हैं, टैक्स बांट रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, यानी सेंट्रल स्टेट दोनों को मिलेगा। गुड्स पर भी बांटो, सेंट्रल स्टेट दोनों को मिलेगा, यानी सब जगह पे इक्वल कॉन्सेप्ट, कोई अलग अलग नहीं होगा। तो now the centre is also has empowered to tax intra state sales and states are also empowered to tax on services. GST extends to whole of India including state of Jammu and Kashmir. Unlike service tax, जिस सर्विस टैक्स के अंदर पहले जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ के बाकी सारे इंडिया में जीएस सर्विस टैक्स लगाया जाता था, जम्मू एंड कश्मीर मना करता था, बट अब इस GST के लिए जम्मू एंड कश्मीर भी मान गया और जम्मू एंड कश्मीर में GST अब लगता है। समझ में आ गई बात? Now next is CGST, SGST, IGST, UTGST and its legislative framework. बच्चों अब ये कुछ टैक्सेस के लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क के बारे में बात कर रहा है। Central goods and service tax act 2017, इस एक्ट के थ्रू जो बिल से एक्ट बन गया, CGST लगाया जाता है and this is levied and collected by central government. Central government लगाती है और सेंट्रल गवर्नमेंट ही कलेक्ट करती है। It is a revenue source to the central government of India and intra state supplies of taxable goods और सर्विसेज और बोथ। लगता कब है? जब भी कभी कोई इंट्रा स्टेट सप्लाई होगी गुड्स की या सर्विसेज की या दोनों की। समझ में आ गई बात? Goods and service goods and services compensation to states tax act 2017, इस स्टेट इस एक्ट के बारे में बात करें तो अगर इस एक्ट के बारे में बात करें तो SGST जो टैक्स है ना वो इसी के थ्रू लगाया जाता है। SGST levied and collected by state government, union territories with state legislatures, namely Delhi and Pondicherry. Pondicherry के अलावा अगर मैं आपको बात करूं तो अभी जो रिसेंटली एडेड है वो है Jammu and Kashmir. On intra state supplies of taxable goods और सर्विसेज और बोथ, यानी इंट्रा स्टेट सप्लाईज जो भी होंगी यहाँ पर आ, इन एरियाज में, तो वहाँ पर गुड्स एंड सर्विस टैक्स का कॉम्पेंसेशन टू स्टेट्स एक्ट लगाया जाएगा, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को भी टैक्स मिलेगा और स्टेट गवर्नमेंट को भी मिलेगा इंट्रा स्टेट सप्लाई पर। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं। Next is integrated goods and services tax act 2017। IGST is levied and collected by central government on inter state supply of taxable goods और सर्विसेज और बोथ।
ठीक है, बिल्कुल सही बात है। और आईजीएसटी फाइनली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है सेंटर और स्टेट दोनों को इक्वली। याद रखना है आईजीएसटी जो लगता है वो कब लगता है? एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बेचें तब लगता है, एक स्टेट से दूसरे यूटी में बेचें तब लगता है, एक यूटी से दूसरे यूटी में बेचें तब लगता है, एक यूटी से दूसरे स्टेट में बेचें तब लगता है, और इंपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज इनके ऊपर भी integrated goods and services tax लगता है, आईजीएसटी। लास्ट हम लोग जो बात कर रहे हैं वो है UTGST Act 2017 and UTGST is levied and collected by union territories without state legislatures, जिसमें हम लोग पांच स्टेट लेजिस्लेचर्स पढ़ते हैं, विदाउट स्टेट लेजिस्लेचर पांच वाले यूटीज होते हैं, अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप, दादर एंड नगर हवेली, चंडीगढ़ और एक रह गया दमन एंड दीव। तो ये पांच जो हैं, ये पांच जो हैं ये विदाउट स्टेट लेजिस्लेचर है। इसी में एक ऐड हुआ है लद्दाख, ठीक है। तो अगर मैं टोटल देखा जाए तो छः हो गए हैं अब, हाँ ये पहले जो लिखे हुए हैं छः हो गए हैं, आप लोग लिख सकते हो। मैंने एक्चुअल में क्या है कि मैंने देखा आपके स्टडी मटेरियल्स में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं इससे रिगार्डिंग, तो मैंने वेट करी है कि जब तक स्टडी मैट में कोई चेंजेस ना करें, हम भी ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है जी। और बट हाँ, अभी याद करने के लिए आपको पता ज़रूर होना चाहिए कि लद्दाख भी इसी कैटेगरी के अंदर आता है। आगे, though there are multiple SGST legislations, the basic feature of the law such as chargeability, definition of taxable event and taxable person, classification and valuation of goods or services, procedures for collection, levy of tax and like are uniform in all the SGST legislations as far as feasible. This is necessary to preserve the importance of dual GST. चार तरह के GST लॉज जो पढ़े, एक तो हो गया central goods and service tax bill 2017, एक हो गया union territory goods and service tax bill 2017, एक हो गया integrated goods and service tax bill 2017 और एक हो गया goods and service tax compensation to states bill 2017। ये चारों बिल्स के बारे में यहाँ पर बात की गई है इस पर्टिकुलर फीचर के अंदर, ठीक है। और कौन सा टैक्स कौन लगाता है इसके बारे में बात की गई है ना। बेटा अब आपके दिमाग में अगर आ रहा है कि ये पूरा क्वेश्चन एक आ सकता है framework of GST introduce in India, नहीं, ये इंडिविजुअल क्वेश्चन है। जीएसटी लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ड्यूअल जीएसटी पे पूछा जा सकता है। नंबर तीन, जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स क्यों है? मैंने आपको बताया था डेस्टिनेशन बेस्ड का मतलब होता है जहां पर कंज्यूम हो रहा है, जहां पर गुड या सर्विस कंज्यूम हो रही है उस पर्टिकुलर स्टेट को टैक्स मिलेगा। ये बात हम लोगों ने समझी थी, है ना। GST is a destination based tax means GST is collected by state where the goods are consumed. Consumer is the final destination. For example, if the goods are sold from Delhi to Haryana and afterwards Haryana to UP, then the GST of state part will finally goes up to UP state. बिल्कुल सिंपल सिंपल सी बात है। सेंट्रल गवर्नमेंट को तो आधा मिलना ही है बच्चों, बट अगर मैं कह रहा हूं कि फाइनली गुड कंज्यूम यूपी में हुआ है तो यूपी वाली स्टेट को ही जो आधा कलेक्शन स्टेट का मिलना था वो स्टेट को, वो यूपी स्टेट को मिलेगा। समझ में आ गई बात? Now classification of goods and services. Classification of goods, तो क्या किया गवर्नमेंट ने, बहुत सारे गुड्स की कैटेगरीज बनाई और उन गुड्स को क्लासीफाई किया एच एस एन कोडिंग से। Now what is H S N? Harmonise system of nomenclature. याद रखना है ये word, H S N, harmonise system of nomenclature. ना ये जो हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर है ना, ये अभी का कोडिंग सिस्टम नहीं है, ये बहुत पुराना कोडिंग सिस्टम है जो वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया था, वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। लिखा है H S N is use for classifying the goods in GST. Chapters referred in the rate schedules for goods are chapters are the chapters of first schedule to the customs tariff act. Actual में ये जो, ये जो गुड्स है ना क्लासीफाई किए गए, ये कस्टम टैरिफ एक्ट से देख लिया, क्योंकि कस्टम टैरिफ एक्ट में ऑलरेडी हम लोग H S N coding system को यूज़ कर रहे हैं। उसके अंदर क्या होता है, एक सबसे पहले ऊपर होती है चैप्टर। चैप्टर क्या होता है, हेडिंग एक तरह से, ठीक है। चैप्टर होता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक को क्लासीफाई कर रहा हूँ, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक को क्लासीफाई कर रहा हूँ, उस इलेक्ट्रॉनिक को क्लासीफाई करने के लिए कोई भी, फॉर एग्जांपल ट्यूबलाइट को क्लासीफाई कर रहा हूँ, तो ट्यूबलाइट को क्लासीफाई करने के लिए मुझे एक चैप्टर हेडिंग देखनी होगी। चैप्टर हेडिंग क्या है, चैप्टर के बाद आता है हेडिंग, हेडिंग के बाद आता है सब हेडिंग, ऐसे, और फिर एक आती है टैरिफ आइटम, ठीक है। चलो आओ प्रैक्टिकली दिखाता हूँ आपको, जब मैं दिखा सकता हूँ तो क्यों ना देखें। हाँ प्रैक्टिकली दिखाता हूँ, चलो आओ, ये मैं आपको ले चलता हूँ। ये देखो, मैं सीबीआईसी की वेबसाइट खोल रहा हूँ, central board of indirect taxes and customs. ये देखो, ये आपको दिख रहा है चैप्टर लिखा हुआ है यहाँ पर, चैप्टर। ये देखो, इस तरीके से गुड्स को क्लासीफाई किया जाता है। जीरो टू चैप्टर का नाम है, zero two zero two, zero two zero three, zero two zero four, zero two zero five, zero two zero six, ये सब जीरो टू में आते हैं। फिर ऐसे जीरो थ्री है, फिर ऐसे जीरो फोर है, फिर ऐसे जीरो फाइव है, आगे जीरो सिक्स है। समझ रहे हो? ये जो जीरो टू के बाद जो ये जो डिजिट्स हैं, ये जो जीरो टू है, एक तो ये हो गया जीरो टू, फिर इसके बाद जीरो टू जो आया हुआ है ये है हेडिंग, ये है चैप्टर जीरो टू, ये जीरो टू, उसके बाद जीरो टू के बाद फिर से जीरो टू जो डाला है वो हेडिंग है। हेडिंग के बाद आगे आती है सब हेडिंग और टैरिफ आइटम, अगर कुछ है तो उसकी सब हेडिंग्स अगर है तो।
ठीक है, जैसे इस जीरो टू जीरो टू में क्या लिखा है, all goods other than fresh और chilled and put up into a unit container, उनका GST का रेट दिया हुआ है ढाई परसेंट, ढाई परसेंट सी जी एस टी, ढाई परसेंट एस जी एस टी, और अगर आई जी एस टी चलेगा तो पाँच percent. I G S T is a combination of C G S T S G S T. तो जब भी अगर मैं ढाई ढाई बात कर रहा हूँ तो मतलब आई जी एस टी डबल ही होगा उसका, ठीक है। तो इस तरीके से उनको क्या किया, प्रोडक्ट्स को सारे के प्रोडक्ट्स इसके अंदर डाल दिए कि ये ये प्रोडक्ट्स इसके अंदर आते हैं। ऐसे ही सारे प्रोडक्ट्स आपको अलग-अलग चैप्टर वाइज दिखेंगे। ये जो चार डिजिट्स बनाई गई है ना, पहले दो डिजिट्स आर चैप्टर, दूसरे डिजिट्स आर हेडिंग, तो बाकी के दो डिजिट्स इज हेडिंग। ये आपको CBIC की वेबसाइट पे मिल जाएगा बच्चों, अगर आप फर्दर देखना चाहो। ये देखो सबके ढाई ढाई परसेंट के GST के रेट हैं, ये दिख रहे हैं, ठीक है। कुछ गुड्स ऐसे भी हैं जिनके आगे GST के रेट चेंज हो जाएंगे। देखो अभी आपको कुछ गुड्स के GST के रेट डिफरेंट दिखेंगे। ये देखो सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, हाँ। फिर कुछ गुड्स हैं ऐसे भी हैं जिनके GST के रेट डिफरेंट होंगे, नाइन एंड नाइन एटीन। अब कुछ गुड्स आएंगे जिसमें ट्वेल्व और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर भी होगा। तो मैक्सिमम आपने देखा कि ज़्यादा अगर सॉरी, ट्वेल्व ट्वेल्व नहीं, फोर्टीन और फोर्टीन ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का परसेंट का एक GST रेट होता है ना, वो ये वाला हो गया, ठीक है। अब ये कुछ डेढ़ परसेंट वाले भी हैं, ठीक है। हम लोग पढ़ेंगे कि कौन से कौन से टाइप के रेट्स ऑफ GST, कुछ जीरो वाले रेटेड भी होते हैं। जीरो रेटेड मतलब इन पर GST नहीं लगाया जाता। ये देखो ये सब लिखे हुए हैं यहाँ पर, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। मेरा पर्पस है आप लोग यहाँ से अच्छे से देखो और देखो ये किस तरीके की हेडिंग्स होती हैं, क्या होता है इसके अंदर। हाँ, अब ये देखो, अब जैसे ये वाला प्रोडक्ट है, मान लो eight seven zero five five zero, ये क्या है? अब ये इन्होंने एट सेवन जीरो फाइव के आगे फाइव जीरो क्यों लगाया? क्योंकि उसके आगे सब हेडिंग भी है। तो सबकी सब हेडिंग नहीं होती है, किसी की सब हेडिंग्स होती हैं, किसी की सब हेडिंग्स नहीं होती हैं। तो कुछ प्रोडक्ट है, अब जैसे ये है, अब ये पूरा हेडिंग और सब हेडिंग और लास्ट में क्या लिखा है, टैरिफ आइटम two four zero three nine nine four zero, क्या नाम लिखा है, snuff. Two four zero three nine nine five zero, two four zero three nine nine, eight digit coding system है, eight digit H S N, eight digit coding system, ठीक है। सिमिलरली सेंट्रल एक्साइज में भी होता था बच्चों, सेंट्रल एक्साइज में भी ऐसा ही होता था, और कस्टम्स एक्ट के, एक्ट के अंदर भी ऐसा ही है, और अब GST के अंदर भी ऐसा ही है। तो मैंने आपको बोला पहले दो डिजिट्स आर चैप्टर, फिर दो डिजिट्स आर हेडिंग, तो अगले दो डिजिट्स आर सब हेडिंग, अगले दो digits are tariff item. Total eight digits की क्लासिफिकेशन की जाती है, हम उसको एच एस एन कोडिंग बोलते हैं, हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, जो कि internationally accepted product coding system है। लिखा है harmonized system of nomenclature is internationally accepted product coding system which was developed by World Custom Organization, earlier known as Custom Cooperative Council. याद रखना किसने बनाया, वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसको पहले कस्टम कोऑपरेटिव काउंसिल कहा जाता था। This system was prepared to know the trade statistics all over the world. ये, ये सिस्टम क्यों प्रिपेयर किया गया था?
दिक्कत क्या थी? दिक्कत ये थी कि किसी प्रोडक्ट को, अगर मैं मान लो मैं पेन की बात करता हूँ, यूएस में इसको पेन ही बोलते हैं, बट जापान में इसकी लैंग्वेज डिफरेंट है, ठीक है, इसको पेन ना बोल के कुछ और बोलते होंगे, उसकी लैंग्वेज ही अलग है। ऐसे ही चाइना में कुछ और है, ठीक है, हर देश में इसको कुछ अलग अलग वर्ड से बोला जाता है। और अगर मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस पेन की कितनी ट्रेडिंग हुई है पूरे वर्ल्ड में, तो मैं नहीं पता लगा पाऊंगा क्योंकि किसी में पेन बोला, कंफ्यूजन होगी। तो क्या कर दिया, पूरे वर्ल्ड में सब लोगों से बात करके, हर कंट्री से बात करके नंबरिंग रख दी, उसको बोलते हैं एच एस एन कोडिंग रख दिया, हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, जो सबके साथ डिस्कस कर लिया, सबके साथ पूरे वर्ल्ड में जितनी भी कंट्रीज, ठीक है। अब सारी कंट्रीज का डिस्कस करके उन्होंने बोला एच एस एन कोडिंग के थ्रू हम लोग सामान खरीदेंगे और बेचेंगे, ठीक है। अब वहां पर जो एच एस एन कोडिंग होती है वो सिक्स डिजिट कोडिंग है। कितनी है? सिक्स डिजिट। हमारे देश में कितनी है? एट डिजिट, ठीक है जी। हमारे देश में एट डिजिट कोडिंग है, जबकि वर्ल्ड लेवल पर जो बनाया गया था, जो पहले शुरुआत की गई थी जिसकी, वो सिक्स डिजिट कोडिंग थी। Harmonized system nomenclature is internationally accepted product coding system which was developed by World Custom Organization, जिसको पहले कस्टम कोऑपरेटिव काउंसिल कहा जाता था। This system was prepared to know the trade statistics all over the world. Services को क्लासीफाई कैसे किया जाएगा? तो ये तो हो गया गुड्स को क्लासीफाई। सर्विसेज को क्लासीफाई कैसे किया जाए? सर्विसेज को क्लासीफाई करने के लिए उन्होंने एक अलग अलग, क्योंकि सर्विसेज के लिए आज तक क्लासिफिकेशन नहीं की गई थी, बट सर्विसेज को क्लासीफाई उन्होंने अलग अ, अ, तरीके से किया, एक न्यू स्कीम निकाली क्लासिफिकेशन ऑफ सर्विस की। मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, आ जाओ, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, थोड़ा सा इंटरेस्ट बन जाता है, आपका भी मन करता है हाँ यार ये भी चीज़ दिखाओ सर हमें। GST, एचएसएन, या मैं कहता हूँ सर्विस कोड्स, ये रहा। सीबीआईसी की वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा बच्चों। ये है सर्विस की कोडिंग्स, आप देख रहे हो ये सर्विसेज की कोडिंग्स है। सबसे पहले आपको दिख रहा है सेक्शन, पहले क्या लिखा है हेडिंग्स में, क्या लिखा है इन्होंने, सेक्शन। सेक्शन का नाम क्या लिखा है, कंस्ट्रक्शन सर्विस। फिर इसके बाद नीचे क्या लिखी है, हेडिंग, हेडिंग नंबर क्या है नाइन नाइन फाइव फोर। उसके बाद उसकी ग्रुपिंग की गई है nine nine five four double one, double one जिसका नाम है construction service of single dwelling और मल्टी ड्वेलिंग और मल्टी स्टोरेड रेजिडेंशियल बिल्डिंग। फिर नाइन नाइन फाइव फोर, यह तक तो सेम रहेगा, नाइन नाइन फाइव फोर वन, उसके बाद टू आ गया, construction service of other residential building. आप मेरी बात समझ रहे हो, ये उन्होंने सेक्शन बना दिया कंस्ट्रक्शन सर्विस का, सेक्शन फाइव कंस्ट्रक्शन सर्विस का बना दिया। सारे कंस्ट्रक्शन वाले होंगे, सारे कंस्ट्रक्शन वाले होंगे।
नेक्स्ट सेक्शन बना दिया सेक्शन सिक्स, ठीक है, जिसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रेड सर्विसेज बना दिया। अब ये एच एस एन कोडिंग जैसा नहीं है, इसका डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, ये डिफरेंट तरीके से चल रहा है, इसलिए इसको बोला जाता है न्यू स्कीम, इसको बोला जाता है new scheme of classification of service. ये आज तक ऐसा ही चलता हुआ आ रहा है अब सर्विसेज के लिए। तो सर्विसेज के लिए अगर मैं देख रहा हूँ accommodation, food, beverage service, transportation service, gas electricity distribution service, तो वो ये आपको यहाँ मिलेंगी, इसके अंदर सारी मिलेंगी। ऐसे ही सेक्शन नंबर सेवन है financial and related services, section number eight है, सेक्शन नंबर सेवन में फाइनेंशियल एंड रिलेटेड सर्विसेज में समझ गए आपके रियल एस्टेट, रेंटल, लीजिंग, ये सब चीज़ें इसी के अंदर आएंगी, ठीक है, फाइनेंशियल लीजिंग, बैंकिंग वाली सर्विसेज। फिर आ जाती है बिजनेस एंड प्रोडक्शन सर्विस, ये आ गया research, experimental, interdisciplinary research services, legal and accounting service भी इसी के अंदर आता है बच्चों, बिजनेस सेक्शन नंबर एट में। यानी जो आप लोगों ने आगे सर्विसेज देनी है, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, बुक कीपिंग, ये सब इसी के अंदर आता है, टैक्स कंसल्टेंसी सब इसी के अंदर आता है। फिर इसके बाद सेक्शन नंबर नाइन होगा, ये रहा community social and personal services and other miscellaneous services, ठीक है, कम्युनिटी से रिलेटेड सर्विसेज इसके अंदर डाली गई, जहां पर नाइन नाइन करके डाला गया। और हमारी एजुकेशन बच्चों nine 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 two education, coaching की जो सर्विसेज हैं वो भी इसी के अंदर आती हैं, एजुकेशन सर्विसेज, ट्रेनिंग सर्विसेज सब इसी के अंदर आता है। ये देखो, is that clear? तो आपको कोडिंग, आपको प्रोडक्ट, आपको आपको उसकी हेडिंग याद रखनी है, ट्रिपल नाइन टू याद रखना है कोचिंग के लिए, एजुकेशन सर्विसेज, ठीक है जी। चलो बंद कर देता हूँ अब इसको। नाउ समझ में आया बच्चों, scheme of services, scheme of services, scheme of new scheme of classification of service has been devised wherein the services of various descriptions have been classified under various sections. पहले सेक्शंस आप लोगों ने देखे, उसके बाद हेडिंग्स हैं, उसके बाद ग्रुप्स हैं। Each group consist of various service codes, सबके अलग अलग सर्विस कोड्स हैं। सर्विस कोड्स देखा आपने, तो ट्रिपल नाइन टू ये कोड्स हैं। नाउ इसी कोड को हम लोग टेरिफ आइटम कहते हैं और उसके ऊपर जी GST कितना लगेगा उसके राइट हैंड साइड पे लिखा होता है, ठीक है। तो ये है harmonized system of nomenclature is for goods, service codes is for services. समझ में आ गई बात, सर्विस कोड्स। आगे बढ़ते हैं, कॉम्पोजिशन स्कीम। तो बच्चों GST की जब हम बात करते हैं तो हम लोगों को ये बात समझनी है कि GST के अंदर और ऐसा क्या है जो हमारे देश के अंदर है। हमारे देश के अंदर कॉम्पोजिशन स्कीम भी लेके आए। ये कॉम्पोजिशन स्कीम क्या है सर? कॉम्पोजिशन स्कीम में गवर्नमेंट ने कहा कि जो छोटे बिजनेसमैन हैं, जो छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं, जिनका कम काम है, उनको इतनी कंप्लायंस का काम करना क्यों पड़े? हर महीने के महीने रिटर्न्स भरेंगे, हर महीने के महीने GST की पेमेंट्स करेंगे, बहुत मुश्किल है इन लोगों के लिए। तो उन्होंने क्या किया, कुछ लोगों को कॉम्पोजिशन डीलर बना दिया। कॉम्पोजिशन डीलर कहा कि आप लोग बेनिफिट उठाओ कॉम्पोजिशन स्कीम का, और आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन तो आपकी हो गई, बट अब आपको हर महीने की महीने की जगह पर हर क्वार्टरली पेमेंट्स करनी होगी।
उसने कहा ठीक है यार, महीने वाले से तो ठीक है, कंपैरेटिव कंपैरिजन देखा जाए तो क्वार्टरली आराम से मैं पे कर सकता हूँ, महीने महीने पे करूँगा तो उससे तो बेटर ही है। So in the GST regime tax CGST, SGST यानी यूटीजीएसटी, एसजीएसटी या यूटीजीएसटी जो भी लग रहा है for intra state supplies and IGST for inter state supplies, ये हमें पता है, is payable by every taxable person and in this regard provisions have been prescribed in the law. However, for providing relief to the small businesses जो छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं, जिनकी टर्नओवर जिनकी टर्नओवर 1.5 करोड़ रुपीस तक की है, गवर्नमेंट ने उनको कॉम्पोजिशन स्कीम की फैसिलिटी दी है। कह रहा है primarily manufacturers, supplier of food articles, traders etcetera making interstate supplies a simpler method of paying taxes and prescribe which is known as composition levy. पता है इस पे फिक्स रेट ऑफ GST होता है, फिक्स। इसमें GST के रेट भी फिक्स कर दिए जाते हैं। GST का रेट यहाँ पर फिक्स कर दिया कि आपकी जितनी भी टर्नओवर होगी, मान लो तीन महीने की जो भी टर्नओवर होगी, मान लो है वो 20 लाख रुपए, ठीक है, तो उस 20 लाख रुपए का आपको 1% CGST पे करना है, 1% SGST पे करना है। समझ में आ गई बात? तो ये एक फिक्स रेट कर दिया कॉम्पोजिशन स्कीम में। कॉम्पोजिशन स्कीम में रेट जो है वो बहुत चेंज हुए हैं। पहले जब नया नया आया था तो एक पॉइंट फाइव का रेट आया था, वन का आया था और एक टू पॉइंट फाइव। अब क्या है, अब वन एग्जिस्ट नहीं करता है, अभी रिसेंटली पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव चल रहा है। ये पॉइंट फाइव क्या है, पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव इज वन, यानी टोटल वन ही लग रहा है। समझ में आ गई बात? टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव यानी फाइव। अभी हम लोग बात करें ही क्यों, क्योंकि हम लोगों ने आगे आने वाली क्लासेस में GST के कॉम्पोजिशन स्कीम के रेट्स पढ़ने हैं, तो चिंता नहीं करनी। अभी हम लोग ये लिखा ना विल डिस्कस लेटर ऑन, ये आप लोगों के लिए बच्चों, उस सर हमें बताया नहीं, कॉम्पोजिशन स्कीम का अलग चैप्टर है बच्चों, उसमें क्या पढ़ेंगे अगर मैं सब कुछ अभी बता दूंगा तो। हाँ, सिर्फ अभी इतना समझना है कि कॉम्पोजिशन स्कीम स्मॉल डीलर्स को एंकरेज करने के लिए कि उनको GST का बर्डन ना लगे, इसलिए कॉम्पोजिशन स्कीम बनाया गया। Is that clear? आगे देखते हैं। तो further for small service providers also a scheme prescribe concessional rate of tax has been formulated. तो गुड्स के लिए कॉम्पोजिशन स्कीम बनाया गया और सर्विसेज के लिए भी उन्होंने कंसेशनल रेट ऑफ टैक्स वाला स्कीम निकाला, जो कॉम्पोजिशन जैसा ही है सर्विसेज वालों के लिए। ठीक है जी। तो ये कॉम्पोजिशन स्कीम का कॉन्सेप्ट आ गया GST के अंदर, वो भी हमारे देश में कुछ डिफरेंट है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो हमारे देश में एवरी सप्लायर ऑफ गुड और service is required to obtain registration in state और UT from where he makes a taxable supply if his aggregate turnover exceeds the threshold limit. अगर उसकी एग्रीगेट टर्नओवर जो है थ्रेशोल्ड लिमिट को क्रॉस कर जाए। सर थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है? थ्रेशोल्ड लिमिट का मतलब है एक मिनिमम स्टैट्यूटरी लिमिट कि अगर वो लिमिट क्रॉस कर गया तो आपको रजिस्ट्रेशन करानी होगी।
जो कि कुछ, कुछ, अ, स्टेट्स के लिए 10 लाख रुपए है, कुछ स्टेट्स के लिए 20 लैक्स है और कुछ सिचुएशंस में 40 लाख भी है। तो इसलिए मैंने नहीं लिखा क्योंकि हम लोगों ने इसका एक अलग चैप्टर पढ़ना है, रजिस्ट्रेशन चैप्टर, जो हमने चैप्टर नंबर 7 में डिस्कस करना है, तो मैंने इसलिए नहीं करवा रहा हूँ। रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ेंगे बच्चों। 10 लाख भी एक लिमिट है, 20 लाख भी एक लिमिट है, 40 लाख भी एक लिमिट है। So every supplier of goods and services is required to obtain registration जब वो थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस कर जाएगा। Is that clear? Exemptions. तो apart from providing relief to small scale businesses, composition scheme वाली रिलीफ देने के अलावा कुछ गुड्स और कुछ सर्विसेज गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट कर दिए हैं। जैसे एग्जांपल लूँ, अनब्रांडेड आटा। बेटा वो जो, अ, च-, चक्की वाला आटा होता है, जो रॉ आटा होता है, मैं, मैं वो बात नहीं कर रहा, हाथी ब्रांड वाले आटे की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मैं कंपनी आशीर्वाद आटे की बात नहीं कर रहा हूँ, कंपनी है वो ब्रांडेड आटा है। अनब्रांडेड आटा is not liable to GST। ऐसे ही अनब्रांडेड अनपैक्ड पनीर, अनपैक्ड दही, वो जो होता है ना, जो, अ, जो ये डेयरी वाले अपना ही, अ, दही और अपना पनीर भी निकाल, अ, बनाते हैं, ठीक है, और वो भी मार्केट में सेल आउट करते हैं। मतलब मदर डेयरी और, अ, अमूल का जो बिकता है उसके अलावा जो अपना उनका प्रोडक्ट होता है वो प्रोडक्ट भी जो मार्केट में बेच रहे हैं बच्चों, उस प्रोडक्ट की सेल पर, उस प्रोडक्ट की सेल पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, अ, क्या कहते हैं कि उस पर GST गवर्नमेंट ने मना कर दिया। उसका रीज़न, रीज़न बहुत सिंपल है कि उन लोगों को कम्पीट करना है, कंपेरेबल करना है। कंपेरेबल समझते हो कि अगर, अगर ब्रांडेड आइटम है और एक सस्ती, एक लोकल आइटम है, तो उस लोकल आइटम का हमेशा ब्रांडेड आइटम से लेवल थोड़ा सा कम होना चाहिए प्राइजेस में, क्योंकि अगर ये दोनों सेम होंगे तो ब्रांडेड ही लेगा ना यार, सीधी सी बात है। इसी रीज़न से गवर्नमेंट ये चाहता था कि लोकल वालों को कुछ सपोर्ट दिया जाए, उनके ऊपर GST मत लगाओ, तो इसलिए उनके ऊपर GST नहीं लगाया। अब GST नहीं लगाया तो क्या होगा, ये थोड़ा सा सस्ता होना चाहिए कंपैरिजन टू ब्रांडेड आइटम्स। समझ में आ गई बात। Next is seamless flow of credit. ये तो मेरे ख्याल से आप लोग, आप लोग सब तक, अब तक सब जान चुके हो कि there is a seamless flow of credit. Credit मिलता रहता है, मिलता रहता है, मिलता रहता है, क्रेडिट रुकता ही नहीं है, क्रेडिट मिलता रहेगा अनटिल अनलेस कि कोई ऐसा डीलर बीच में आ जाए तो रजिस्टर्ड नहीं है। हाँ, अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो क्रेडिट रुक जाएगा, अदरवाइज तो क्रेडिट मिलता रहेगा। समझ में आता है। Since GST is a destination based tax, consumption tax, the revenue of SGST ordinarily accrues to the consuming states. सही बात है। The interstate supplier exporting state is allowed to set off the available credits of IGST, CGST, SGST, UTGST against the IGST payable on intrastate supplies made by him. ये हमें पता है कि भाई हमें पता है कि हम लोग किसी और स्टेट से अगर खरीदते हैं तो वो जो IGST पे करते हैं उसका क्रेडिट ले लेते हैं, और वो क्रेडिट लेने के बाद मैं उसको अगर मैं चाहे इंट्रा स्टेट बेच रहा हूँ चाहे मैं इंटर स्टेट बेच रहा हूँ, अगर मैं इंटर स्टेट बेच रहा हूँ तो IGST के साथ सेट ऑफ कर दूंगा, और अगर मैं इंट्रा स्टेट बेच रहा हूँ तो CGST, SGST को IGST के क्रेडिट के साथ सेट ऑफ कर दूंगा।
Since GST is a destination based consumption tax, revenue of SGST ordinarily accrues to the consuming states. The interstate supply supplier in exporting state is allowed to set off the available credit of IGST, CGST, SGST, UTGST in that order against the IGST payable on interstate supplies paid by him. The buyer in the importing state, जो स्टेट इंपोर्ट कर रही मतलब खरीद रही है, the buyer in the importing state is allowed to avail the credit of IGST paid on interstate purchase made by him. Thus, unlike the earlier scenario, इसमें अगर मैं इसको कंपेयर करूं अर्लियर वाले के साथ, तो अर्लियर क्या होता था, अर्लियर क्या कॉन्सेप्ट होता था, अर्लियर होता था सीएसटी। तो अगर मैंने सीएसटी पे किया, सीएसटी पेड ऑन परचेज, तो मैं उसका क्रेडिट नहीं ले पाता था, नो आईटीसी। और इसका क्रेडिट नहीं ले पाता था तो मेरी क्या बन जाती थी, कॉस्ट बन जाती थी, क्योंकि वो सीएसटी परचेज ऑन पेड को मैं वैट के साथ एडजस्ट नहीं कर पाता था, वैट या फिर सीएसटी जो भी हो, इंटरस्टेट आगे मैं परचेज सेल कर रहा हूँ या इंट्रास्टेट सेल कर रहा हूँ, फर्क नहीं पड़ता, दोनों ही केसेस में मैं किसी के साथ भी एडजस्ट नहीं कर पाता था। ये एक दिक्कत थी। कह रहा the buyer in the importing state now now the buyer in the importing state is allowed to avail I credit of IGST which is paid on interstate purchase paid by made by him. Thus unlike the earlier scenario where the credit chain used to break, पहले बीच में ब्रेक हो जाती थी। क्यों ब्रेक हो जाती थी? पहले सीएसटी था, सीएसटी का मतलब मान लो इंट्रा स्टेट सेल किया, फिर इंट्रा स्टेट के बाद इंटर स्टेट हुआ, फिर इसके बाद इंट्रा हो गया। क्या बोल रहा हूं मैं, ये देखो, <coughs> मेरे कहने का मतलब है अगर मैं आज का और पहले का कंपेयर करूं, इंट्रा, इंटर और फिर इंट्रा, मान लेते हैं एक लाख रुपए की आइटम है, पहले की बात करता हूँ, वैट का रेट है टेन परसेंट, तो कितना हो गया टेन थाउजेंड, वैल्यू कितनी हो गई वन टेन, ठीक है। ये जो मान लो वाई ने खरीदा था, वाई ने बेच दिया जेड को, जो इंटर स्टेट बेचा, ये दिल्ली का है और ये यूपी का है, इसको बेच दिया। अब इसको बेचने के बाद जेड, जेड खरीद रहा है तो जेड तो क्रेडिट ले लेगा, आईटीसी ले लेगा, ठीक है, सॉरी इंटरस्टेट इंटरस्टेट सेल हुआ है ना, तो इंटरस्टेट सेल हुआ तो क्रेडिट नहीं ले सकता है ना। तो हम बात करते हैं अब दिल्ली से यूपी जाने की। यूपी में जब जे गया तो ये जब दिल्ली वाला यूपी को जब बेचेगा तो एक लाख दस हज़ार रुपये के ऊपर प्रॉफिट ऐड करेगा। तो वाई ने दस हज़ार रुपये दे दिए, मान लो एक्स ने वाई को बेचा था, एक्स ने वाई को बेचा था, ये दिल्ली का था ये भी, ठीक है, और एक्स भी दिल्ली का था, वाई भी दिल्ली का था, एक्स ने वाई को बेचा था एक लाख रुपए प्लस वैट लगा के, ठीक है। अब वाई के लिए कॉस्ट कितनी होगी, क्योंकि वाई तो सॉरी वाई तो आईटीसी ले लेगा ना टेन थाउजेंड का, चलो वाई आईटीसी ले लेगा टेन थाउजेंड का, क्योंकि वाई के लिए परचेज है, तो वाई को कितने का पड़ा वन लाख प्लस उसने अपना मार्जिन ऐड किया मान लो फिफ्टी थाउजेंड, फिर वो एक लाख पचास हज़ार रुपये का आगे इसके ऊपर क्या लगा देगा सी एस टी, क्योंकि इंटरस्टेट सेल कर रहा है। मान लो सी एस टी का रेट भी टेन परसेंट है, तो कितना हो गया फिफ्टीन।
हाँ ये देखो, अब इसके बाद Z इसका क्रेडिट तो ले नहीं पा रहा, इसका क्रेडिट नहीं ले पा रहा, तो इसके लिए कॉस्ट कितनी होगी, 165 ही होगी। अब इसके लिए कॉस्ट 165 होगी तो आगे प्राइस पे पचास हज़ार रुपये का मान लो मार्जिन ऐड कर देता है तो टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड होता है, जिसके बाद वो इंट्रा बेच, इंटर के बाद वो वापस, अ, मान लो Z जो है वो इंट्रा बेच रहा है, यानी Z बेच रहा है, अ, A को जो यूपी का ही है। हाँ, तो अगर ऐसा होगा तो दो लाख पंद्रह हज़ार रुपये के ऊपर हम लगाएंगे वैट, मान लो दस परसेंट, तो ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड। हाँ, अब आप ध्यान से देखो कितना हो गया ये, two three six five hundred. मैं आपको दोनों सिचुएशंस में फ़र्क दिखा रहा हूँ, ये देखो आपको यहाँ तक समझ में आया, ठीक है। ये तो हो गया पुराना वाला, अब नया वाला देख लेते हैं। एक्स ने वाई को बेचा, वाई ने जेड को बेचा, जेड ने ए को बेचा। अब नया वाला देखते हैं। नए वाले के हिसाब से अगर देखें तो एक लाख रुपए पर उसने GST लगा दिया होगा, मान लो दस परसेंट सेम ही लगा के चलते हैं, दस हज़ार, टोटल one lakh ten thousand. Y ने खरीद लिया, वाई ने खरीद लिया तो वाई ने आईटीसी ले लिया टेन थाउजेंड का। हाँ, वाई के लिए कॉस्ट पड़ गई कितने की, वन लाख रुपीज़ की, प्लस मार्जिन ऐड करेगा फिफ्टी थाउजेंड का, प्लस मार्जिन ऐड करेगा फिफ्टी थाउजेंड का, और प्राइस हो गया वन फिफ्टी। हम्म, फिर इसके बाद फिर से GST लगा दिया, मान लो टेन टेन परसेंट यानी फिफ्टीन थाउजेंड, तो वन सिक्सटी फाइव। अब बच्चों आपको पता है कि ये क्रेडिट इसके साथ सेट ऑफ हो जाएगा, ये बंदा फिर से क्रेडिट ले लेगा, पंद्रह हज़ार का क्या ले लेगा, आईटीसी ले लेगा, तो इसको कॉस्ट कितने की पड़ी, वन फिफ्टी की पड़ी, ठीक है। प्लस फिर से मार्जिन ऐड करेंगे पचास हज़ार रुपये, सेम मार्जिन ऐड कर रहा हूँ जो ऊपर है, कोई फ़र्क नहीं रख रहा हूँ मैं, दो लाख। और फिर इसके बाद फिर से GST बीस परसेंट विच, दस परसेंट which is बीस हज़ार। देखना ज़रा प्राइस, देखना ज़रा, बताओ ए को किस में फ़ायदा होगा, इसमें फ़ायदा होगा या इसमें फ़ायदा होगा? दो लाख बीस हज़ार में फ़ायदा होगा। मेरी बात समझ रहे हो? ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था क्योंकि सीएसटी का क्रेडिट नहीं मिलता था, जो उसकी कॉस्ट बन जाती थी। किसकी कॉस्ट बन जाती थी? जो भी बायर था, समझ रहे हो? और अब आईजीएसटी है बच्चों, आईजीएसटी का भी क्रेडिट मिल जाता है ना। IGST credit can be set off with IGST, CGST, SGST and UTGST. याद आ रहा है? CGST credit can be set off with CGST and IGST, SGST credit can be set off with SGST and IGST, UTGST credit can be set off with UTGST and IGST, but IGST credit can be set off with IGST, CGST, SGST and UTGST. याद आ रहा है बच्चों? तो इस रीजन से मैं बताता हूं, ये जो पॉइंट लिखा है ना, इसका एक लॉजिक है, सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट्स है, बीच में रुकावट ही नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, until unless there is an unregistered dealer in between. अगर ये बीच में अनरजिस्टर्ड डीलर हुआ ना, तो उसके लिए तो कॉस्ट बन जाएगी, बन जाएगी नहीं बन जाएगी। इसी रीजन से वहां पर प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, वहां डिस्प्यूट्स आ सकते हैं।
तो since GST is a destination based tax, अच्छा ये बात पढ़ ली थी हमने, the buyer in the importing state is allowed to avail ITC. Thus unlike the earlier scenario where the credit in used to break in case of interstate sales on account of non vatable CST, under GST regime there is a seamless flow of credit flow in case of interstate supplies too. The revenue of interstate sale does not accrue to the exporting state and the exporting state transfer to the center the credit of SGST, UTGST used in the payment of IGST. बेटा आपको, आपने देखा होगा वो IGST की जब हम सेटलमेंट करते थे SGST के साथ, तो इसका मतलब क्या होता था कि वो जो गवर्नमेंट कलेक्शन IGST करके बैठी हुई है, सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करके बैठी हुई है, वो किसका बनता है? स्टेट गवर्नमेंट का बनता है, है ना, क्योंकि IGST का क्रेडिट आपने स्टेट गवर्नमेंट के साथ एडजस्ट कर दिया। अगर आपने ऐसा किया तो स्टेट गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा लेती है। बेटा आपने वो पिछला एग्जाम्पल देखा होगा जो मैंने कराया होगा, तो वो एग्जाम्पल भी देखा होगा। इसके अलावा the centre transfers to the importing state the credit of IGST use in the payment of SGST. ये उल्टा बोल दिया तो बात एक ही है, मतलब वो यही कहना चाहते हैं कि जब हम लोग एडजस्टमेंट करते हैं, मैं आपको एक, एक ये वाला क्वेश्चन जो है इसको एक बार देखो फिर से। ये वाला क्वेश्चन वैसे घर पे करना था, I hope आप लोगों ने कर लिया होगा, बट मैं फिर भी करा रहा हूँ। इसका रीज़न है मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से ये बात कॉन्सेप्ट अच्छे से याद हो। मिस्टर ए, मिस्टर बी, अच्छा मैं फॉर्मेट में नहीं करा रहा हूँ, मैं एक फॉर्मेट में नहीं करा रहा हूँ, मैं एक सिर्फ आ, आपको समझाने के लिए करा रहा हूँ। हाँ? यहाँ पर मान लेते हैं मिस्टर ए मिस्टर बी को जो बेच रहा है वो दिल्ली का बेच रहा है, ठीक है, इंट्रा स्टेट सेल है बच्चों ये, और प्राइस दिया हुआ है ten thousand plus C G S T, C G S T और एस जी एस टी लगा दिया जाएगा, ठीक है। रेट का S G G S T, S G S T का रेट मान के चलते हैं, सी जी एस टी का रेट है नाइन परसेंट और एस जी एस टी का रेट भी नाइन परसेंट, ठीक है। तो नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड, हाँ टोटल हो गया इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। अब ये इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड बी जो है ए को देगा और ए सेंट्रल गवर्नमेंट को दे देगा नाइन हंड्रेड और स्टेट गवर्नमेंट को भी दे देगा नाइन हंड्रेड। बी ले लेगा क्रेडिट कितने का, नौ सौ सी जी एस टी और नौ सौ एस जी एस टी का, ठीक है। अब बी को कॉस्ट कितनी पड़ी, बी की कॉस्ट पड़ी दस हज़ार रुपये। बी अपना मार्जिन ऐड करेगा, twenty percent margin is two two thousand rupees, value बन गई बारह हज़ार और फिर C G S T S G S T लगा देगा, सी जी एस टी और S G S T. C G S T बारह हज़ार रुपये यानी ट्वेल्व थाउजेंड पे लग गया, nine percent is one zero eight zero और एस जी एस टी लग गया वन जीरो एट जीरो, टोटल हो गया फोर्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी, ठीक है। अब इस फोर्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी जो हम लोगों ने निकाला, इस फोर्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी जो सी बी को देगा, आउटपुट टैक्स की बात करें तो बी ने आउटपुट टैक्स कितना कलेक्ट किया, वन जीरो एट जीरो और वन जीरो एट जीरो। अब ये वन जीरो एट जीरो इसके साथ एडजस्ट कर देंगे। अच्छा सॉरी, एक और दिक्कत है, ये तो मेरे ख्याल से इंटर स्टेट सेल है ना, बी ने सी को जो बेचा है, बी ने सी को जो बेचा है, हाँ इंटर स्टेट है, सॉरी, यहाँ पर लगेगा आईजीएसटी, आईजीएसटी तो ये लगेगा 2160, ठीक है, ये प्राइस सेम ही आएगा 2160, आईजीएसटी लगेगा आउटपुट टैक्स 2160। अब जब हम लोगों ने ये किया, आउटपुट टैक्स आईजीएसटी का है, यानी हमने सेंट्रल गवर्नमेंट को देना है। सेंट्रल गवर्नमेंट को हम लोग क्या कर रहे हैं, हम सीजीएसटी भी एडजस्ट कर रहे हैं, एसजीएसटी भी एडजस्ट करके, और सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना दे रहे हैं, 360। अब यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट को गुस्सा नहीं आएगा, बट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो भी पैसा बनता है वो किसके पास पड़ा हुआ है? देखो नौ सौ रुपये तो पहले से ही सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पड़े हुए हैं अपने, हाँ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पड़े हैं, और नौ सौ रुपये स्टेट गवर्नमेंट के पास पड़े, यानी वो नौ सौ रुपये दिल्ली गवर्नमेंट के पास पड़े, दिल्ली गवर्नमेंट से ले लिया जाएगा और स्टेट, सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पास रख लेगी। ये बात अगर आपको याद आ रहा हो, मैंने एक एग्जाम्पल के साथ आपको करवाया था, ये मैं रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन भी करा देता हूँ आपको, एक मिनट, ये देखो। अब ये फाइनली जब मैं यहाँ पर दिल्ली सेंट्रल गवर्नमेंट और यहाँ पे मैं बात करता हूँ किसकी, हरियाणा गवर्नमेंट की, हाँ यहाँ पर ए ने जब बी को बेचा तो तो नौ सौ रुपये सेंट्रल गवर्नमेंट को, नौ सौ रुपये दिल्ली गवर्नमेंट को मिल गए, बट आगे जब बी ने सी को बेचा, बी ने सी को बेचा, तो अब ये हमें पता चल गया था कि आईजीएसटी मिलना चाहिए, और आईजीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट को 360 मिल रहा है, 360 मतलब बिल में तो, बिल में पता है कितना लिखा है, बिल में तो यही लिखा है 2160, यानी 14160 यही बिल होगा, बट एक्चुअल में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पहुंच कितना रहा है, 360। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा मेरे नौ सौ रुपये किसके पास हैं सर, दिल्ली गवर्नमेंट के पास हैं। सर दिल्ली गवर्नमेंट को तो मिलना ही नहीं चाहिए ना सर, क्यों दिल्ली गवर्नमेंट को क्यों नहीं मिलना चाहिए? अरे दिल्ली गवर्नमेंट को क्यों मिलेगा, क्योंकि वो रेवेन्यू तो अब कहाँ जा रहा है, वो रेवेन्यू तो किसको जाना चाहिए, हरियाणा को जाना चाहिए दिल्ली गवर्नमेंट की जगह। समझ में आ रही है बात? तो इसीलिए दिल्ली गवर्नमेंट को तो नौ सौ रुपये नहीं मिलेंगे, क्योंकि अब वो स्टेट तो चेंज हो चुका है और GST is a destination based tax, तो इसलिए यहाँ पर तो हो गया जीरो और यहाँ पे हो गया इक्कीस सौ साठ रुपये। बताओ हो गया ना क्लियर? अब आगे क्या हुआ, बी ने सी को बेचा, सी ने कंज्यूमर को बेच दिया। अब जब सी ने कंज्यूमर को बेचा तो सी ने तो आईटीसी ले लिया किसका, आईजीएसटी का। आईजीएसटी कितना दिया था, इक्कीस सौ साठ। भाई सी को नहीं पता बी ने कितना दिया है, सी ने इक्कीस सौ साठ रुपये दिए, बी ने भी इक्कीस सौ साठ देने थे, बट बी ने इक्कीस सौ साठ में से अपने नौ सौ नौ सौ रुपये काट लिए। ऐसे ही सी कहता कि मैं तो क्रेडिट ले लूँगा, और सी ने क्रेडिट ले लिया तो प्राइस उसको कितने का पड़ा, दोबारा हज़ार का। अब वो आगे अपना मार्जिन ऐड करेगा twenty percent which is twenty four hundred, total हो गया फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। फिर इसके बाद फिर से क्या लगा सी जी एस टी, और फिर से क्या लगा एस जी एस टी, क्योंकि ये वाला इंट्रा स्टेट सेल है। ध्यान से देखो, फोर्टीन फोर हंड्रेड का नाइन परसेंट जब मैंने कैलकुलेट किया आया वन टू नाइन सिक्स और वन टू नाइन सिक्स, और टोटल हो गया fourteen four hundred plus one two nine six plus one two nine six is equal to sixteen thousand nine nine two.
है ना। ये जो 16,992 है कंज्यूमर ने सी को दिया है 16,992, और मैंने आउटपुट टैक्स की जब मैं यहाँ बात लिख लूँगा, आउटपुट टैक्स की मुझे पे करना है सेंट्रल गवर्नमेंट को 1296 और स्टेट गवर्नमेंट को 1296। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया मैंने बाबा जी का ठुल्लू। क्यों? सेंट्रल गवर्नमेंट को मैंने कुछ नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि IGST credit can be set off with IGST, CGST, SGST। तो मैंने सीजीएसटी के साथ एडजस्ट कर दिया, तो मैंने इसको एडजस्ट कर दिया तो हो गया जीरो। यहाँ पर 2160 में से 1296 मैंने खत्म कर दिया, 2160 में से 1296 खत्म कर लिया, 864 और काट दूंगा 1296 में से, बताओ तो कितने रह गए? चार सौ बत्तीस रुपये। यानी स्टेट गवर्नमेंट को कितने रुपए देने हैं? 432। स्टेट गवर्नमेंट खुश हो जाएगी क्या? स्टेट गवर्नमेंट ये ले, स्टेट गवर्नमेंट ये ले, 432 तेरे बनते हैं। हरियाणा ने कहा अरे बिल पे तो 1296 लिखा है, मेरे बाकी के पैसे कौन देगा? बाकी के पैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास हैं। सर कैसे? या काटे नहीं थे क्या यहाँ पर? आपने कितना अमाउंट काटा यहाँ पर? 864। ये काटा नहीं काटा यहाँ पर 864? आपने सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का 1296 बनता था हरियाणा का, बट उसको दिया कितना? 432। क्यों? क्योंकि उस डीलर ने कहा कि मैंने ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट को 2160 दिए हुए हैं और 2160 में से 1296 तो ये काट लिए और बाकी के 864 यहाँ काट लिए, तो 1296 यहाँ काट लिए और 864 यहाँ काट लिए। इधर तो हो गया जीरो और इधर बैलेंस बचा 432। समझ में आ गई बात? तो इसी रीज़न से स्टेट गवर्नमेंट को 432 ही मिलने चाहिए, बट स्टेट गवर्नमेंट ने कहा मेरे को तो पूरे चाहिए, इसका मतलब बाकी के पैसे इसके पास पड़े सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, तो 864 इनसे ले लेंगे और इनको दे देंगे, तो ये बन गया 1296 और ये भी बन गया 1296। बताओ बात समझ में आती है या ऊपर से जाती है? हाँ समझ में आती है। चलो बहुत ही अच्छे बच्चों, ये लॉजिक है जो इस पॉइंट के अंदर बताया गया है। ये जो पॉइंट है सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट्स का, ठीक है। ये जो लास्ट में लिखा ना, revenue of interstate sale does not accrue to the exporting state, सही बात है। एक्सपोर्टिंग स्टेट को थोड़ी ना मिलना है, वो तो एक्सपोर्टिंग स्टेट किसको दे देगी? अगर, अगर तो आईजी, अगर तो इस, आ, वो है इंटरस्टेट सेल है तो सेंट्रल गवर्नमेंट को दे देगी, और अगर वो इंट्रा स्टेट सेल है, इंट्रा स्टेट सेल है तो, तो उन्हीं को ही मिलना था। बट ये इंटर स्टेट सेल की बात हो रही है, the revenue of inter state sale, तो वो तो स्टेट गवर्नमेंट को मिलना ही नहीं चाहिए ना। हाँ उस स्टेट को जरूर मिलना चाहिए जिस स्टेट में फाइनली कंज्यूम हो गया। यानी अगर ये आखिरी जो ट्रांजेक्शन है ना, ये वाली, ये वाली सी टू कंज्यूमर वाली, ये भी इंटरस्टेट होती तो यहाँ आईजीएसटी लगता, आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी का सेट ऑफ करता था, जो आईजीएसटी होता वो मैं बांट दे, दे देता, तो आईजीएसटी सारा का सारा आईजीएसटी होता है। यहाँ पे लिखा होता टू वन, जो भी टोटल है, जो भी इनका टोटल है वो यहाँ पे लिखा होता है आईजीएसटी, सेंट्रल यहाँ पे कुछ आता ही नहीं। बट हरियाणा को तो फिर भी कुछ चाहिए, क्योंकि हरियाणा के पास गया वो गुड, तो इसलिए वो अमाउंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट आईजीएसटी के नाम से कलेक्ट करेगी वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने देना ही है, आधा अपने पास रखना है, आधा स्टेट गवर्नमेंट को देना है, ये बात तो है ही है। इज़ दैट क्लियर बच्चों? तो आज हम लोग इतना ही करते हैं। आज हम लोगों ने काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट्स किए हैं, काफ़ी कुछ बातें डिस्कस की हैं, तो आज हम इसको यहीं पे क्लोज करते हैं बच्चों। और आज की जो क्लास हम लोगों ने डिस्कस करी इसमें हमने लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क, ये फ्रेमवर्क की बात की हमने मोस्टली, और चलो एक काम करते हैं, फ्रेमवर्क को ख़त्म कर ही देते हैं। फ्रेमवर्क छोटा सा ही है, फ्रेमवर्क को ख़त्म कर ही देते हैं। टैक्सेस सबज्यूम पड़ा था ना आज, फ्रेमवर्क को ख़त्म कर देते हैं। बस लास्ट रह गया मेरे ख्याल से, ट्वेल्थ पॉइंट पे हैं हम, ट्वेल्थ पॉइंट तक ही हमें करना है और हम आठ तो कर ही चुके हैं। हाँ ख़त्म करते हैं। GST कॉमन पोर्टल क्या होता है sir? Sir GST common portal है GST की वेबसाइट। इस वेबसाइट का नाम है W W W W W W dot G S T dot G O G S T dot G O V dot in. ये वेबसाइट ना GST की वेबसाइट है जो all over all over India चलती है, इंडिया की। इन डॉट इन का मतलब पता है ना, डॉट इंडिया, ये इंडिया की वेबसाइट है, ठीक है। पूरे इंडिया में कहीं पे भी खोल लो। क्या होता था पहले की बात करें वैट लॉज में, तो पहले वैट के लिए हर स्टेट का ये जो वैट का था, डी वैट के लिए, दिल्ली वैट के लिए अलग वेबसाइट होती थी, हरियाणा वैट के लिए अलग वेबसाइट होती थी, यूपी वैट के लिए अलग, पंजाब वैट के लिए अलग, राजस्थान वैट के लिए अलग, महाराष्ट्र वैट के लिए अलग। क्या होता था, हर एक जगह पे अलग अलग वैट रेट थे, अलग अलग तरीके थे, ठीक है। और वो स्टेट गवर्नमेंट का लॉ होता था ना, इसी रीजन से। अब बट GST क्या कर दिया, एक ही बना दिया, इसलिए इसको बोला गया common portal, common portal all over India. Before GST, since the central and states indirect tax administrations works under different laws, regulations, procedures and formats, their IT infrastructure and systems were also independent of each other. हर जो चीज़ थी ना वो इंडिपेंडेंट थी, अलग-अलग थी। Integrating them for a GST implementation was a complex since it requiring integrating the entire indirect tax ecosystem so as to bring all the tax administration, central, state and UTs to the same level of the IT maturity with uniform formats and interfaces for taxpayers and other external stakeholders. सारे देश भर में जितने भी GST का काम, जो भी गुड्स सर्विसेज बेच रहे हैं, काम कर रहे हैं, डीलर्स हैं, तो उन सबको कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए उन्होंने एक ही पोर्टल कर दिया, which is GST portal, W W W dot G S T dot G O V dot in, ये वेबसाइट का नाम है। समझ में आ गई बात। अब GST में और क्या जो है आपको ध्यान रखना है, इस GST इस वेबसाइट के साथ साथ आपको एक और वेबसाइट मिलती है, ये ई वे बिल की, W W W dot e way bill G S T dot G O V dot in. ये वेबसाइट जो होती है ना, ये ई वे बिल, यानी अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गुड्स को ट्रांसपोर्ट करते हो ट्रक्स के थ्रू या किसी भी कैरियर के थ्रू, तो ऐसे केस में आपको एक ई वे बिल फाइल करना पड़ता है बच्चों। वो ई वे बिल जो होता है ना, वो इस वेबसाइट के थ्रू होता है। वो दोनों काम अलग अलग हैं। GST की रजिस्ट्रेशन, GST की पेमेंट्स करना, GST से रिलेटेड हर तरह का प्रोसीजर इसी के अंदर है। सिर्फ ई वे बिल के लिए एक अलग वेबसाइट है, बाकी सारा सारा का सारा, इसलिए कॉमन पोर्टल इसको बोला जाता है। समझ में आ गई बात, ठीक है। अच्छा, एक और बात यहाँ पर आप नोट करो जो याद करने वाली बातें हैं। Resultantly a common GST electronic portal, यहाँ से यहाँ से कॉमन GST इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल, ये website, a website which is managed by GSTN, GSTN, goods and service tax network बोलते हैं इसको। GSTN एक ऐसी company which is incorporated under the provisions of section 8 of the Companies Act. वो जो एनपीओ कंपनीज होती हैं बच्चों, एनपीओ ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, वो कौन से कंपनीज एक्ट के सेक्शन से लागू होती हैं? Section number 8 of the Companies Act 2013। तो याद रखना है कि ये जो GSTN की जो वेबसाइट है, ये goods and service, goods and service tax की जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट को मैनेज कौन करता है, बनाता कौन है, कौन सब कुछ मैनेज कर रहा है? GSTN मैनेज कर रहा है। ये एक ऐसी कंपनी है which is incorporated under section 8 of the Companies Act. In is set up by the government to establish a uniform interface for a taxpayer and a common and shared infrastructure between center and states. सारे सेंट्रल गवर्नमेंट, सारी स्टेट गवर्नमेंट एक कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर शेयर कर रही हैं, एक ही चीज़ यूज़ कर रही हैं, which is GST की वेबसाइट। समझ में आ गया? इससे क्या होगा, कॉस्ट सबकी कम हो गई, स्टेट गवर्नमेंट को भी अलग-अलग वेबसाइट बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो ये उनको बेनिफिट मिल जाता है। ठीक है, इनफैक्ट जितने भी जो टैक्स कंसल्टेंट्स हैं, जो टैक्स कंसल्टेंट जो टैक्स जमा कराते हैं अपने, अपने डीलर्स का, अपनी जो भी डीलर्स हैं उनका टैक्स जमा करा रहे हैं या उनके लिए कोई टैक्स कंसल्टेंसी दे रहे हैं रिलेटेड टू GST, उनके लिए भी आसान हो जाता है, क्योंकि उन सबको एक्सेसिबल होता है एक टैक्स पेयर को, इनफैक्ट टैक्स कंसल्टेंट्स को उसी पर्टिकुलर पोर्टल पे आके अपने आप को रजिस्टर्ड करने का। तो एक ही जगह पे सबको रजिस्ट्रेशन करानी है, एक ही जगह पे सब कुछ है। समझ में आया? यानी टैक्स कंसल्टेंट्स के लिए भी वही पोर्टल है, एक टैक्स पेयर्स के लिए भी वही पोर्टल है, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी वही पोर्टल है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी वही पोर्टल है, हर पर्सन के लिए इंडिया के अंदर वही पोर्टल है। कह रहा है common GST system provides a linkage to all state UT commercial tax department, central tax authorities, tax payers, banks and other stakeholders. The ecosystem consists of all stakeholders starting from the taxpayer to tax professional to tax officials to GST portals to banks to accounting authorities. कह रहा सबके लिए कन्वीनियंट हो गया, सबके लिए बेनिफिटेबल हो गया, टैक्स पेयर्स के लिए, टैक्स प्रोफेशनल्स के लिए, टैक्स ऑफिशियल्स के लिए, ऑफिशियल्स हो गया टैक्स डिपार्टमेंट, बैंक्स के लिए, अकाउंटिंग अथॉरिटीज़ के लिए, सबके लिए। ठीक है, वो ये कह रहा है कि क्या क्या चीज़ें इस GSTN के क्या फंक्शंस होते हैं। ठीक है, इसके अंदर GSTN के फंक्शंस लिखे, वो मैंने यहाँ पर भी लिख दिए, द फंक्शंस ऑफ GSTN। ठीक है ना, what are the functions of GSTN? GSTN को क्या काम दिए गए हैं? Creation of common and shared IT infrastructure, एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना जो सेंट्रल और स्टेट दोनों के लिए कॉमन हो। नंबर दो, फाइलिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन। ठीक है, जो भी रजिस्ट्रेशन होगी उसको, उसको फाइल अप करना, उसको, उसको अटेंड करना, आ, इतना आसान कर देना कि जो भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म कर रहा है, उस भर रहा है, उसको, उसके लिए कोई मुश्किलात ना हो। रिटर्न्स फाइल करना, रिटर्न्स फाइल करना, creation of challan for tax payments, जो भी चलान बनेगी सब चलान इन्हीं के पास जाएगा, यही इनका काम है, इनको दिया गया है कि ये वेबसाइट इस तरीके से मैनेज करेगी, चलान ऑटोमेटिकली क्रिएट होगा। कौन सा चलान? पेमेंट का चलान। अगर मुझे आज GST जमा कराना है तो मुझे आज और कुछ GST जमा कराना है तो उसके लिए एक चलान क्रिएट करना पड़ता है बच्चों। वेबसाइट पर चलान क्रिएट करना पड़ता है और उस वेबसाइट से जो चलान क्रिएट करेंगे उसको, उसको, उससे टैक्स पे करेंगे। तो creation of challan for tax payment. Settlement of IGST payment, IGST की पेमेंट को कैसे सेटल करना है, क्योंकि IGST की पेमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट को देना है और स्टेट गवर्नमेंट को देना है। स्टेट गवर्नमेंट में कौन सी स्टेट को देना है, ढेर सारी स्टेट्स हैं, कौन सी स्टेट को देना है, ये सब चीज़ों को ध्यान रखना किसका काम है, GSTN का काम है। Generation of business intelligence and analytics, कुछ ऐसे एनालिसिस बनाया जाए जिससे जो बिजनेसमैन है अपनी एनालिसिस करे कि हाँ मेरा पिछले साल इतनी कलेक्शन हुई थी, इतना मेरी सेल हुई थी, इस पर मैंने इतना GST पे किया, इस बार मेरा इतना कलेक्शन बनती, उनकी सेल्स पूरी एक साथ एक जगह पे आ जाए। तो कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलप करना इस GSTN का काम है। GSTN कौन है बच्चों? Goods and service tax network, section 8 of the companies act में रजिस्टर्ड हुई वो कंपनी, गवर्नमेंट की वो कंपनी जो कंपनी आ, ऐसे फंक्शंस कर रही है, शेयर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर बनाती है सेंट्रल एंड स्टेट के लिए, रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन को फिलअप करती है, फाइलिंग करती है, रिटर्न्स भरने के लिए हेल्प करती है, ऐसा, ऐसा वेबसाइट बनाने का उनका कोशिश है, चलान क्रिएट करने के लिए हेल्प मिलता है, सेटलमेंट ऑफ IGST, IGST के जो पेमेंट्स आई हैं उनको सेंट्रल और स्टेट कितना कितना किसको देना है, ये बात को ध्यान रखने का इस GSTN का काम होगा। और बिजनेस को जनरेट करना, बिजनेस इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स को जनरेट करना कि कैसे कौन सी कितनी सेल्स हुई हैं पूरे साल भर में, कितनी क्या-क्या सेल्स हैं, क्या-क्या गुड्स खरीदे गए हैं, वो सब बातें इसमें बताई जाती हैं। ठीक है जी, फंक्शंस ऑफ GSTN समझ में आता है बच्चों? तो ये हो गया functions of GSTN. Next is GSP and ASP. Now what is GSP and ASP? GSP का मतलब है GST सुविधा प्रोवाइडर्स, फुल फॉर्म याद रखना है बच्चों। और ASP है एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर्स। दो वर्ड्स हैं, GSPs, ASPs। GSP is GST Suvidha providers, APS is ASP is application service providers. GSTN has selected a certain IT, ITs and financial technology companies to be collect called GST Suvidha providers. Actual में GSTN website को मैनेज कर रहा है। कौन सी वेबसाइट को? www.gst.gov.in। इस वेबसाइट को मैनेज करने के लिए अकेला GSTN कुछ नहीं कर सकता। इसके हेल्प के लिए कुछ कंपनीज को इन्होंने हायर किया, जिन कंपनीज को इन्होंने GST सुविधा प्रोवाइडर्स बोला, GSP बोला, जैसे कि TCS, जैसे कि HCL, कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी कंपनीज को उन्होंने हायर किया कि वो लोग हेल्प करें GST के पर्पस के लिए। GST सुविधा प्रोवाइडर्स बोलते हैं इनको। GSTN has selected certain ITs and financial technology companies to be called GST Suvidha providers. GSPs यानी GST Suvidha providers develop application to be used by taxpayers for interacting with GSTN.
वो कह रहा है कोई ऐसी एप्लीकेशन तैयार करो जिससे आप वेबसाइट तक पहुँच सकते हो, इंटरैक्ट कर सकते हो goods and service tax network, यानी ये जो, ये जो नेटवर्क जो कंपनी है जीएसटीएन जो है, उनके साथ इंटरैक्ट कर सकते हो। कह रहा है they facilitate the tax payers in uploading invoices, वो लोग हेल्प कर रहे हैं टू अपलोड इनवॉइस, कैसे करा जाए आसान कोई तरीका रिटर्न्स फाइलिंग करने के लिए, and act as a single stop shop for GST related services. कहता है ये लोग जो जीएसपीज है ना, ये हेल्प कर रहे हैं जीएसटीएन को ताकि वो लोग उस वेबसाइट को के थ्रू इनवॉइसेस भी अपलोड कर सकें, रिटर्न्स फाइल कर सकें, और एक सिंगल स्टॉप शॉप बना दी गई for GST, all type of GST related services के लिए उस वेबसाइट को। तो उस वेबसाइट में योगदान सिर्फ जीएसटीएन का नहीं है, जीएसटीएन अकेला कुछ नहीं कर सकता, उस जीएसटीएन को हेल्प देने के लिए बैठा है जीएसपीज। समझ में आया? जीएसटी सुविधा प्रोवाइडर्स। तो टीसीएस जैसी कंपनीज जो है वो वाकई में हेल्प कर रही हैं इस वक्त as a GSP to GSTN to manage the website. ठीक है जी। Now what is application service providers? Now GSPs may take help of ASPs. अब ये क्या चीज़ है सर? सर जीएसपी भी एएसपी की हेल्प ले रहे हैं। देखो बहुत बड़ी चेन है। हाँ, एएसपी हो गए छोटे मोटे लोग, चाहे छोटे लेवल पे बहुत काम करते हैं, ऐप बनाते हैं, ऐप। <laughs> हम लोग जो है ना, देखो आईटी की जो सेक्टर है ना, हम लोग कई तरह की कंपनीज हैं। एक होती है छोटे मोटे ऐप्स बनाने वाली कंपनीज, एक होती हैं ऐप्स के ऊपर टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनीज जो ऐप के ऊपर काम करती है, वो ऐप का नहीं काम करती, वो टेक्नोलॉजी वाली कंपनीज है। हाँ, एक होती है ऐप वाली कंपनी, ऐप क्रिएट करती है। तो एक होती है application service providers, ASPs. Now ASPs क्या है? ये ऐप क्रिएट करते हैं। जीएसपी may take help of ASPs who act as a link between tax payers and GSPs. तो वो एक ऐसी ऐप बनाते हैं ताकि टैक्स पेयर्स जीएसपी की जो है उनको, उनको कनेक्ट कर सकें। हाँ, जीएसपी जो बनाना चाहता है, जीएसपी अपलोडिंग इनवॉइस अपलोड करना आसान करना चाहता है, तो वो जो भी करना चाहता है जीएसपी, हाँ, उस वेबसाइट के अंदर, उसके लिए, उसके लिए वो एक ऐप बना रहा है। जी हाँ, जीएसटी का इनवॉइसेस अपलोड करना, रिटर्न्स अपलोड करना, अब आज के टाइम पे आप ऐप के थ्रू भी कर सकते हो। तो वो हेल्प कौन कर रहा है? Application service providers. तो ये कॉन्स्टेंटली, कंसिस्टेंटली कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी, इनोवेटिविटी डालते रहते हैं और बताते रहते हैं गवर्नमेंट को कि हम लोगों ने कुछ ये ऐप बनाई है, इसको बोलते हैं एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर्स। तो बताओ, मैंने दो तीन नाम लिए अभी, GSTN goods and service tax network, ये एक कंपनी है जो सेक्शन 8 ऑफ द कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है और ये वेबसाइट को मैनेज करती है।
सेक्शन, ये जो कंपनी है ये अकेला कुछ नहीं कर सकती, ये हेल्प लेती है GST सुविधा प्रोवाइडर्स की। ये जो GST सुविधा प्रोवाइडर्स हैं ये टीसीएस जैसी कंपनीज हैं जो बिग बिग, अ, शॉर्ट कंपनीज हैं, वो कंपनी आईटी में सबसे एक्सपर्ट कंपनीज हैं, वो कंपनी से हेल्प ली जाती है कि आप वेबसाइट को, अ, जैसे होता है ना जो उसके अंदर, अ, बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करना है, इम्प्रूव करना है, वो इम्प्रूवमेंट आप बताओ। तो जीएसपी जो है बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, वो ये लोग, वो ये लोग बड़े लेवल पर तो देखते ही हैं, पर छोटी-छोटी कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनका लिंक बनाना है, कस्टमर कैसे डायरेक्ट पहुँच सकता है हमारी इस वेबसाइट पर, उसके लिए वो एक ऐप का लिंक बनाती है कि वेबसाइट और ये है टैक्स पेयर, इस टैक्स पेयर को वेबसाइट का ना पता चले तो एक ऐप ऐसी हो जिसके अंदर वो ऐप के अंदर जो भी काम कर रहा हो वो वेबसाइट का सारा मतलब एक कॉपी है। हाँ, तो मोबाइल के अंदर ऐप्स चलती हैं, तो आज के टाइम पर सब लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जीएसपी हेल्प लेता है किससे? एएसपी की, एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर से। That's it. Next is eleventh point, compensation cess. बच्चों देखो, एक, एक और सेस, एक और टैक्स की बात कर रहे हैं। अगर हम लोगों ने याद करा हो, अगर आपको याद हो, सेंट्रल और स्टेट सरचार्ज के जो सेस हैं, जो सेंट्रल सेस और स्टेट सेस हम लोगों ने पढ़े थे, वो सब सबज्यूम्ड हो गए, GST खत्म, वो वाला खत्म हो गया। बट एक कॉम्पेंसेशन सेस रखा गया जो GST के साथ ही आया, और उन्होंने बोला कि सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट ने बोला कि सर, सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सर हमें तो नुकसान हो सकता है, क्योंकि वैट में तो हमारी अच्छी खासी कलेक्शन थी, सारा रेवेन्यू हमें मिलता था, और GST में तो हमारी रेवेन्यू वैसे ही डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, तो हमें तो कम नुकसान हो सकता है। तो ये बात सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा, हाँ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो वो कहते हैं ना, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्लियरली बोला कि आपको नुकसान हो सकता है, घबराने की क्या जरूरत है इसमें, नुकसान हो गया तो हो गया। स्टेट गवर्नमेंट ने कहा सर ऐसे कैसे, हमारे फिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर फिक्स खर्चे हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट ने बोला ठीक है सर, कुछ ऐसा टैक्स अलाउ करो कि हम लोग कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स पर, नेगेटिव आइटम्स पे लगाएँ और हमारा वही टैक्स इकट्ठा हो जाए जो पहले था। समझ रहे हो? मतलब कि पुराने टैक्स का कम, पुराने टैक्स से मान लो, मान लो वैट से हमारी कलेक्शन करीब 1000 करोड़ की है, एक स्टेट की बात करता हूँ, 1000 करोड़ की है, और GST से मेरी कलेक्शन हो रही है 850 करोड़ की, 150 करोड़ का नुकसान हुआ, 150 करोड़ का। वो जो 150 करोड़ का नुकसान है उसके लिए ये कुछ नेगेटिव आइटम्स पर कॉम्पेंसेशन सेस चार्ज करेंगे स्टेट गवर्नमेंट्स। देखो क्या लिखा है, a GST compensation cess at specified rate has been imposed under goods and service tax compensation to state cess act. ये लोगों पांचवा है, ये सेस है, ये टैक्स नहीं है। Act 2017 on the specified luxury items और डीमेरिट गुड्स। लग्जरी आइटम्स पे लगाया जाएगा बच्चों और डीमेरिट आइटम्स के ऊपर लगाया जाएगा। नेगेटिव आइटम्स लाइक पान masala, tobacco, aerated waters, motor car, motor car होगी लग्जरी, हाँ, etcetera, computed on the value of taxable supply.
Compensation cess is leviable on intrastate supplies and interstate supplies with a view to provide for the compensation to the states for the loss of revenue arising on account of implementation of GST. GST आने की वजह से जो उनको नुकसान हो रहा है, लॉस हो रहा है रेवेन्यू का, वो रेवेन्यू उनका एक बराबर वाली पोजीशन पे पहुंच सके, इसलिए लगाया गया कॉम्पेंसेशन सेस। मेरी बात समझ में आती है बच्चों? तो GST कॉम्पेंसेशन सेस लगाने का मकसद क्या था? तो जो पहले वैट में कलेक्शन होती थी उतनी ही कलेक्शन आज भी हो, यही स्टेट गवर्नमेंट चाहती है, कम से कम उतनी कलेक्शन तो हो ही मिनिमम। तो इसलिए उस लॉस को इकट्ठा करने के लिए, उस प्रॉफ, उस लॉस को वापस रिकवर करने के लिए वो कहते हैं कि कुछ नेगेटिव और लग्जरी आइटम्स के ऊपर हम लोग सेस लगा दें ताकि हमारा जो आ, क्या कहते हैं कलेक्शन है वो बराबर हो जाए। समझ में आती है बात? नेक्स्ट पॉइंट नंबर ट्वेल्व हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो है GST, a tax on goods and services. Now GST की अगर हम बात करें, अल्कोहलिक लिकर के प्रोडक्ट्स की बात कर रहा है। अल्कोहलिक लिकर पे GST नहीं लगता, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था। अल्कोहलिक लिकर पे आज दो रेट्स लगते हैं, दो टैक्सेस लगते हैं, एक स्टेट एक्साइज ड्यूटी, ये बात मैं वैसे कर चुका हूँ पहले, बट फिर भी इसको कंप्लीट कर लेते हैं अब क्योंकि हम लोग फ्रेमवर्क पढ़ रहे हैं। अल्कोहलिक लिकर पे दो टैक्सेस लगते हैं, एक मैन्युफैक्चर होने पर स्टेट एक्साइज ड्यूटी और सीएसटी वैट लगता है जब हम उसको सेल करते हैं। सीएसटी कब लगता होगा? जब उसकी इंटर स्टेट सेल करते हैं, इंट्रा स्टेट सेल करते हैं तो वैट लगता है, ठीक है ना। इसके बाद आ जाओ पेट्रोलियम क्रूड। पेट्रोलियम क्रूड की बात करें तो पेट्रोलियम क्रूड, ये इनको ना पेट्रोलियम आइटम्स बोलते हैं, याद करना है पेट्रोलियम आइटम्स। पेट्रोलियम आइटम्स को याद करना है। पेट्रोलियम आइटम्स हैं हमारे पास पांच, कितनी आइटम्स हैं? पांच। Petroleum crude, high speed diesel, natural gas, petrol, इसको पेट्रोल को मोटर स्पिरिट भी कहते हैं बच्चों, मोटर स्पिरिट। हाँ, एक last aviation turbine fuel. Aviation turbine fuel क्या होता है? एयरक्राफ्ट के लिए फ्यूल, एयरक्राफ्ट जो एरो एरोप्लेन एयरक्राफ्ट्स के अंदर फ्यूल डालता है उसको हम एविएशन टर्बाइन फ्यूल कहते हैं। इन पांच पेट्रोलियम आइटम्स के ऊपर GST लगाने के लिए गवर्नमेंट ने मना कर दिया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिलहाल के लिए ये पावर GST काउंसिल को दी है। किसको दी है? GST काउंसिल, जिसके चेयरमैन, जिसके जो चेयरमैन है वो मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस होते हैं। मैंने आपको बताया था ये बात, फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं GST काउंसिल के चेयरमैन। तो GST काउंसिल जो है ना, ये डिसाइड करेगी कि कब से पेट्रोलियम आइटम पे GST लगाना है। अब तुम कहोगे सर पेट्रोलियम आइटम पे GST लगाने में दिक्कत क्या है? पेट्रोलियम आइटम पे GST इसलिए नहीं लगाया जा रहा कि अभी पेट्रोलियम आइटम्स पर जो लग रहा है वो लग रहा है सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी और वैट।
और इस वजह से पेट्रोलियम आइटम पे अच्छा खासा कलेक्शन आता है गवर्नमेंट के पास टैक्सेस का। सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी गवर्नमेंट बहुत अच्छा लेती है और वैट भी स्टेट गवर्नमेंट्स बहुत ज़्यादा लेती है, जिसकी वजह से पेट्रोल के रेट आप देख रहे हो एट्टी रुपीज़ का अगर पेट्रोल का रेट है ना पर लीटर, तो एट्टी रुपीज़ में करीब करीब थर्टी से ज़्यादा, प्लस थर्टी से ज़्यादा ये टैक्स है मेरा। टैक्स मतलब आप एक्चुअल में पेट्रोल पचास रुपये का खरीद रहे हो विदाउट टैक्स, पचास रुपये से भी कम, इनफैक्ट फोर्टी फाइव के आसपास, और थर्टी फाइव के आसपास के टैक्सेस हैं। अरे यार हैरानगी की बात है, हम इतना टैक्स पे कर रहे हैं, हम तो टैक्स पे कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट अभी ढेर सारा टैक्स कलेक्ट कर रही है पेट्रोलियम आइटम पे, तो उसको ये देखना है कि अगर मैंने इसके ऊपर GST लगा दिया तो उनका रेवेन्यू हो जाएगा कम, तो क्या उसकी कोई रिप्लेसमेंट है? इसीलिए आज तक GST काउंसिल डिसाइड ही नहीं कर पाई है कि पेट्रोलियम आइटम पे GST लगाएं या ना लगाएं। तो पेट्रोलियम आइटम्स होती हैं पांच, याद रखनी है, petroleum crude, high speed diesel, natural gas, motor spirit और लास्ट में एविएशन टरबाइन फ्यूल। फिर से याद करते हैं, पेट्रोलियम क्रूड, क्रूड मतलब रॉ पेट्रोल जो रॉ होता है, natural gas, high speed diesel, motor spirit यानी पेट्रोल, और लास्ट में aviation turbine fuel ATF। Last item की बात करें तो टोबैको है। Tobacco is within the purview of GST, that is GST is leviable on tobacco. However union government has retained the power to levy excise duty on tobacco and tobacco products manufactured in India. Resultantly, tobacco is subject to GST as well as central excise duty. तो बेसिकली टोबैको जो एक आइटम है ना, उसके ऊपर GST भी लगाया जा रहा है और सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी लगाई जा रही है। Is that clear? तो बताओ, टोबैको के बारे में मैंने बताया था, टोबैको तंबाकू जो है ना, उस पर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी GST दोनों लगाए जाते हैं। अच्छा, अगर पेट्रोलियम क्रूड की बात करें, तो पेट्रोलियम आइटम्स की बात करें तो इस पर GST नहीं लग रहा, अल्कोहलिक लिकर की बात करें इस पर भी GST नहीं लग रहा, बट टोबैको ऐसी आइटम है जिस पे GST भी लगाया जा रहा है और सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी लगाया जा रहा है। और देखो कोई कोई पूछ भी नहीं रहा, क्यों नहीं पूछ रहा? क्योंकि ये नेगेटिव आइटम है। कोई टोबैको वाला ये नहीं कह सकता सर हाँ ऐसा क्यों, हाँ हमने क्या गलत किया। भाई तंबाकू गलत चीज़ है, इंजूरियस टू हेल्थ, हाँ इसमें टैक्स लगाएं ना लगाएं, तुझे क्या खाना है खा, नहीं खाना है तो भाग निकल यहाँ से, अच्छी बात है मत खा, समझ में आया, तेरे सेहत के लिए अच्छा है। तो ये रीजंस हैं कि टोबैको पे टैक्सेस लगाया भी जा रहा है, प्राइसेस बढ़ भी गए हैं, बट हमारे देश के हाल आप लोग जानते ही हैं, फ़र्क पड़ता नहीं है, टोबैको फिर भी बिक रहा है बहुत ज़्यादा। अल्कोहलिक लिकर, पेट्रोलियम और टोबैको एक ऐसी तीन चार आइटम्स हैं जो इनके ऊपर थोड़ा सा अभी डिस्प्यूट्स चल रहे हैं कि क्या लगाना चाहिए और क्या नहीं। फर्दर रियल एस्टेट सेक्टर में कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें आ, बोला गया कि अगर आप रियल एस्टेट सेक्टर में अगर हम बात करें प्रॉपर्टी खरीदने बेचने पे कोई GST नहीं है, क्योंकि वो एक इमूवेबल प्रॉपर्टी है, क्योंकि property is not a good, immovable property is not a good. Good की डेफिनेशन पढ़ेंगे बच्चों हम लोग अगली क्लास के अंदर, आ, अगली क्लास नहीं मतलब चैप्टर नंबर टू के अंदर पढ़ेंगे।
तो good immovable property is not a good, movable property good होती है। तो इसीलिए GST लग ही नहीं सकता। सर्विस है नहीं, सर्विस तब होती है जब कंस्ट्रक्शन करा रहे हो, और अगर मैं प्रॉपर्टी खरीद रहा हूं तो it is not a service, property की कंस्ट्रक्शन करवा रहा हूं इट इज अ सर्विस। समझ में आ रही बात? तो ये सब बातें हम लोग पढ़ेंगे। Is that clear? तो ये है आज का जो लेक्चर था वो काफ़ी है आप लोगों के लिए, आज बहुत ज़्यादा हो गया। तो आज आप लोग इतना पढ़े और अगली क्लास में हम लोग कुछ और टॉपिक के साथ मिलते हैं और इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं। अगली क्लास में टारगेट होगा चैप्टर वन को हम ओवर कर दें और उसकी अगली क्लास में हम फिर चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, तो आज के लिए इतना ही। बाय बाय बच्चों, और जो किया है उसको ज़रूर रिवाइज़ करना। ठीक है, बाय बाय।